Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG Lectures. तो गाइस आज की जो क्लास होने वाली है, आज हम botany की ही दूसरी बुक की आ, क्लास लेने वाले हैं, यानी BBYCT-133 की आ, हम क्लास लेंगे, जो कि हमारे बुक का सब्जेक्ट कोड है and plant ecology and taxonomy आपका क्या है, बुक के ना, बुक का नाम है। Then उसके बाद देखिए आज क्या है, Unit-1 को आज हम इंट्रोड्यूस करेंगे एक तरीके से, है ना। उसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो इंट्रोडक्शन टू प्लांट इकोलॉजी, यानी प्लांट के इकोलॉजी के, अ, इकोलॉजी जो होती है प्लांट इकोलॉजी, उसका हम क्या है एक तरीके से इंट्रोडक्शन देंगे। तो ये Part-1 रहने वाला है। Part-2 अगर एक में घुसा दूँगा तो then उसके बाद वो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, है ना। तो आई होप सो कल का एग्जाम आप सभी का बहुत बढ़िया गया होगा और अपने बहुत अच्छे से, अ, लिख के आए होंगे, है ना। हमारे काफी सारे क्वेश्चंस वगैरह उससे सिमिलर से, अम, आए हैं, जो कि मैंने देखा, अ, BBYCT-131 वाला जो आपका सब्जेक्ट कोड था कल एग्जाम जिसमें हुआ, काफ़ी आपके सिमिलर से क्वेश्चंस आए हैं। तो टेंशन मत लीजिए, आपके भी ये सारे क्वेश्चंस क्या कहते हैं BBYCT-133 के भी आपके क्या कहते हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस वगैरह मैं, अ, सॉल्व करवा दूँगा, लेकिन वो एग्जाम से एक दो दिन पहले ही होगा, ठीक है। क्योंकि अभी मैं अगर आपको करा देता हूँ तो then आप उसको सीरियसली नहीं लोगे एंड then, और अभी पढ़ लोगे तो then आप क्या है एग्जाम के दिन भूल जाओगे, ठीक है। तो उन क्वेश्चंस को मैं बाद में कराऊँगा। Then आप क्या है, अ, प्रॉपर क्लास लीजिए, इनको अच्छे से समझिए डिटेल में, क्योंकि कहीं से भी क्वेश्चन आ जाता है, हमें मालूम तक नहीं होता। तो then आप क्या है, for more updates you can subscribe our Telegram channel at the rate, uh, bio lecturer, ठीक है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाके हमारे TELEGRAM Channel को सब्सक्राइब कीजिए, उसमें जितने भी आपके नोट्स मटेरियल स्टडी मटेरियल जो भी हैं आपको वहाँ पे प्रोवाइड करा दिए जाएँगे, ठीक है। अ, जल्दी से सब्सक्राइब कर दिए गाइस, बहुत सारे बच्चे नहीं अभी तक करें सब्सक्राइब, तो गलत बात है, जल्दी जल्दी करिए, आप ही का फायदा है इसमें, मेरा नुकसान नहीं है। तो then देखिए हम बात करें, Unit-1 है हमारा। Unit-1 में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इंट्रोडक्शन टू प्लांट इकोलॉजी, ठीक है। एंड देन इसमें देखिए आप स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, बहुत ही इजी रहने वाला है। ऐसा लगेगा कि आप है ना Environmental Studies पढ़ रहे हैं, Environmental Studies पढ़ रहे हैं, ठीक है, जो कि हाल में ही मैंने एक आध जो चैप्टर कराए थे Our Environment के, है ना, तो जस्ट आपका एकदम सिमिलर लगेगा, तो ज़्यादा आपको डिफिकल्टीज आपको फेस नहीं करना पड़ेगा इस चैप्टर को लेके। बिल्कुल आप एकदम माइंड फ्रेश रखिए इस चैप्टर को पढ़ने से पहले, बाकी आपको सारी चीज़ें मैं तो समझा ही दूँगा, है ना, समझ जाओगे आप। देन बात करें, देखिए क्या है, पहला हमारा इंट्रोडक्शन है स्ट्रक्चर में, देन उसके बाद हम क्या है इकोलॉजी के बारे में जानेंगे कि इकोलॉजी क्या होती है, फिर उसके बाद इकोलॉजी की हिस्ट्री के बारे में जानेंगे जिसमें डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट ने इकोलॉजी को डिफाइन करा है, ठीक है। देन उसके बाद क्या है, सब डिवीजन ऑफ इकोलॉजी, यानी हमने इकोलॉजी को कई सारे डिविजन्स में बांटा है, है ना, तो उन डिविजन्स के बारे में भी हम जानने की कोशिश करेंगे। देन उसके बाद क्या है, relationship of ecology with other disciplines of biology, जैसे कि हमारे बायोलॉजी में कई सारी डिसिप्लिन्स होती हैं, जैसे हम अभी हम botany पढ़ रहे हैं, zoology पढ़ते हैं, और भी बहुत सारे आपके बायोकेम हो गया, इस सबसे क्या है एक तरह का रिलेशन स्टैब्लिश करते हैं, एक रिलेशनशिप होता है हमारे इकोलॉजी का, तो उसके बारे में भी हम जानने की कोशिश करेंगे। कुछ बेसिक टर्म्स है इकोलॉजी के, जैसे कि एनवायरनमेंट हो गया, बायोस्फीयर हो गया, Ecosystem हो गया, पॉपुलेशन हो गया, कम्युनिटी हो गई, इनको तो हमें एक तरीके से रट लेना है, एक तरीके से दिमाग में आपका बैठ जाना चाहिए, ठीक है। जो भी क्वेश्चंस बनेंगे आपके इनमें से अगर रिलेटेड हो तो आप आसानी से उन्हें कर पाओगे, ठीक है। तो देन ये रहा हमारा पूरा स्ट्रक्चर। देन उसके बाद हमारा इंट्रोडक्शन आ जाता है। तो इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले जाइए हमारे फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दिए ताकि हमारी videos की नोटिफिकेशंस आप सभी को सबसे पहले मिल सके, ठीक है। तो लेट मत कीजिए, फटाफट जाके चैनल सब्सक्राइब करिए। जिन्होंने नहीं करा है, जिन्होंने कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। एंड वीडियो लाइक आप लास्ट में कर दिया। तो देखिए क्या है, इंट्रोडक्शन की बात करें तो हम ऑर्गेनिज्म की बात करें, ठीक है। ऑर्गेनिज्म जो है वो किसी भी प्रकार के आइसोलेशन में नहीं रह सकता। यानी अगर मैं बोलूं एक ऑर्गेनिज्म है और आपको वो क्या कर रहे हो, आप उसके एनवायरनमेंट से उसे आइसोलेट कर दो, ठीक है। जैसे कि वो अर्थ पे रह रहा है, उसको अर्थ के जगह स्पेस में फेंक दो, तो क्या होगा, वो सर्वाइव कर पाएगा? नहीं कर पाएगा ना। सिंपली उसको सर्वाइवल कंडीशन चाहिए, जो उसको मटेरियल चाहिए, जो उसको क्या कहते हैं, जिस पे वो डिपेंड करता है वो चाहिए। वो चीज़ अगर उसे नहीं मिलेगा और वो उसको पूरी तरीके से आइसोलेट कर दिया जाता है, है ना, या मैं बोलूँ उसको चारों तरफ से दीवार में चिनवा दो, तो वो सर्वाइव करेगा? नहीं कर पाएगा ना। तो सारे ऑर्गेनिज्म जो हैं वो लिंक्ड होते हैं अपने आपस के सराउंडिंग से, ठीक है। उसको अगर अपना सराउंडिंग नहीं मिलेगा तो देन उसको सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। यहाँ पे लिखा भी है survival of an organism does depend upon its surrounding, ठीक है। किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो सर्वाइवल होता है, ठीक है, जो वो सर्वाइव कर रहा है वो अपने एनवायरनमेंट पे डिपेंड करता है, जो भी उसको रिक्वायर्डेबल मटेरियल जो भी चाहिए होता है, ठीक है, जो उसके मटेरियल रिक्वायर्ड होता है, है ना, सर्वाइव करने के लिए। देन उसके बाद हम बात करें, देखिए क्या है, ये जो सराउंडिंग है, है ना, ऑर्गेनिज्म का, ऑफ एन ऑर्गेनिज्म क्या है, कंस्टिट्यूट करता है अपने एनवायरनमेंट को। ये पता नहीं एक्स्ट्रा किसने लिख दिया है, ठीक है। तो भाई सिंपल सी बात है, अपना जो सराउंडिंग होगा वो हमारा क्या होगा, एनवायरनमेंट होगा। आपके आसपास अगल बगल एक एक वस्तु, एक एक चीजें, एक एक हवा, जो भी आपका एयर है, जो भी है, वो सारा क्या है, आपका एनवायरनमेंट है, ठीक है। Any change in the surrounding, अगर किसी प्रकार का हमारे सराउंडिंग में या एनवायरनमेंट में चेंज होता है, वो सिंपली अफेक्ट करेगा क्या, ग्रोथ और सर्वाइवल लिविंग ऑर्गेनिज्म के, है ना। ये जो कि सिग्निफिकेंट, महत्वपूर्ण, एक तरीके से इंपॉर्टेंट रीजन है इस पार्ट का, ठीक है। तो ऐसा समझ सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद हम बात करें न्यूट्रिएंट्स हो गया, एनर्जी हो गया, वो क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड मिलेगा आपको various among various among various living components present in a particular environment, ठीक है। आपको अलग-अलग एनवायरनमेंट में अलग-अलग न्यूट्र न्यूट्रिशन हो गया, न्यूट्रिएंट्स हो गया, है ना, न्यूट्रिएंट्स और एनर्जी हो गया, ये सारे क्या अलग-अलग एक लेवल पे एक एक अलग-अलग कंपोनेंट्स में क्या है वो आपको डिस्ट्रीब्यूटेड मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि सब चीज़ आपको एक ही जगह मिल जाए, मिलता है क्या? नहीं मिलता ना। देन बात करें इकोलॉजी जो है आपकी, वो क्या करती है, वो क्या पढ़ाती है या फिर क्या समझाती है। तो इकोलॉजी एक स्टडी है जिसमें क्या है, आप रिलेशनशिप के बारे में पढ़ते हैं ऑफ ऑर्गेनिज्म का, किसके साथ, तो आप पढ़ते हैं ऑर्गेनिज्म का उसके सराउंडिंग के साथ जो रिलेशनशिप होता है उसको हम क्या कहते हैं, इकोलॉजी कहते हैं। कोई दिक्कत? तो ऑर्गेनिज्म कौन सा ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म में आपका प्लांट आ जाएगा, एनिमल आ जाएगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ जाएगा, है ना। तो ये सारे ये सारे ऑर्गेनिज्म जो हैं, इनका जो सराउंडिंग के साथ जो रिलेशनशिप होता है वही आपका क्या कहलाता है, वही आपका इकोलॉजी कहलाता है। इकोलॉजिकल स्टडीज की बात करें तो वो डील क्या करता है, तो relationship of organism of with their environment, वही सेम लाइन दोबारा से लिख दिया। इकोलॉजिकल स्टडीज क्या करता है, वो रिलेशनशिप होता है ऑर्गेनिज्म का उसके एनवायरनमेंट के साथ, सराउंडिंग के साथ, वही आपका क्या कहलाता है, इकोलॉजिकल स्टडी या फिर इकोलॉजी कहलाता है। इस यूनिट में आपको प्रोवाइड किया गया इंफॉर्मेशन किसके बारे में, तो जो कॉन्सेप्ट है, बेसिक कॉन्सेप्ट है इकोलॉजी का, उसके बारे में हम जस्ट पढ़ेंगे, ठीक है। जैसा कि आप सभी को मालूम भी है, मालूम ही है कि हम क्या है प्लांट इकोलॉजी के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो बेसिक हमारा फोकस जो होगा प्लांट इकोलॉजी पे रहेगा, बाकी हम सभी तरह के इकोलॉजी को हम क्या है डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो देन यहाँ पे देख सकते हैं हमें क्या पढ़ना है, आउटकम्स हमें क्या मिलने वाला है, ये भी जानना जरूरी है, क्योंकि आप पढ़ लें देन उसके बाद आपको मालूम ही नहीं है कि आपने आउटकम्स क्या लिया है ना, क्योंकि ये देखिए आउटकम्स जो बोला जाता है ना यहाँ पे, यहीं पे से आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं, है ना। जैसे कि यहाँ पे बोला है कि आउटकम्स में एनवायरनमेंट हो गया, आपका पॉपुलेशन हो गया, कम्युनिटी हो गया, इकोस्फीयर हो गया, ये सारे वेरियस चीज़ों को इकोलॉजी के टर्म्स को डिफाइन करेंगे तो हमें इन सब का नॉलेज हो जाएगा, ठीक है। जितने भी आपके ये क्या है बेसिक कंपोनेंट्स हैं इकोलॉजी के, है क्या क्या है, environment, population, community, ecology, ecosphere, कोई दिक्कत। देन उसके बाद हम क्या है इकोलॉजी के सब डिविजन्स को डिस्क्राइब करेंगे। मैं नहीं बताऊंगा अभी कौन कौन से डिविजन्स है, लेकिन आपको धीरे धीरे जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वीडियो में आपको सभी चीजें बारीकी से क्रिस्टल क्लियर होती जाएगी, ठीक है। वीडियो को कोई भी स्किप ना करे, आप चाहे तो फास्ट फॉरवर्ड में देख सकते हैं। वीडियो स्किप करिएगा तो देन उसके बाद आपको पूरा नॉलेज नहीं मिलेगा। पूरा नॉलेज लेने के लिए आप पूरा वीडियो जरूर वॉच करें। देन उसके बाद देखिए क्या है आउटलाइन, जो एक तरीके से नेचुरल और मैन मेड एनवायरनमेंट है उसके बीच में जो डिफरेंस है उसको आउटलाइन किया गया है इसमें, ठीक है। एंड उसके बाद देखिए क्या है, डिफरेंट कंपोनेंट्स है उसको डिस्क्राइब किया गया है किसके, इको Ecosystem के हैं। उसके बाद हम इनलिस्ट करेंगे आ, किसके, जो कम्युनिटी है, कम्युनिटीज में जो करेक्टरिस्टिक है कम्युनिटीज की उसको हम इनलिस्ट करने की कोशिश करेंगे। देन उसके बाद इन्यूमरेट करेंगे नॉलेज को about recent developments of the field of ecology, जो हाल के समय में हमारी इकोलॉजी के फील्ड में जो भी डेवलपमेंट हुए हैं उनके बारे में हम क्या है डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। देन उसके बाद हम डिस्कस करेंगे inter relationship between ecology and other disciplines, जो भी अदर डिसिप्लिन्स जो बायोलॉजी के हैं उसका हम इकोलॉजी के साथ एक तुलना, एक तरीके से रिलेशन चेक करेंगे। तो ये सारी चीजें आपका इन चैप्टर में होने वाला है। देन हम बात कर लें फटाफट व्हाट इज इकोलॉजी. आपका मान लीजिए कि ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाए, आप बोले भाई ये पांच नंबर का है और आप लिखो व्हाट इज इकोलॉजी, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। एक हंस रिटर जो है, जो, जो 1868 में उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया इकोलॉजी के बारे में। क्या है, एक कॉन्सेप्ट दिया इकोलॉजी में। उन्होंने इकोलॉजी को टर्म क्या किया कि भाई इकोलॉजी जो है दो वर्ड से डिराइव होता है। ये क्या है, ये क्या लिखा है, ओइकोस, ओइकोस जिसका मतलब होता है होम, एंड दूसरा है क्या, लोगस।
लोगस, लॉजी से हमने क्या निकाल दिया, इकोलॉजी। देखो इकोलॉजी, इको, इको का मतलब हो, इको को हमने लिखा ओइकस एंड लॉजी को हमने करा है लोगस, ठीक है। तो ओइकस प्लस लोगस जो है, लोगस का मतलब होता है किसी चीज की स्टडी करना, ठीक है। तो इस वर्ड से इन्होंने एक तरीके से डराइव करा कि भाई ये जो इकोलॉजी है, इकोलॉजी को हम क्या कहेंगे, इकोलॉजी का मतलब हो गया होम एंड स्टडी, यानी हम अग-, अगर अपने होम की स्टडी करते हैं तो just that is called ecology, हाँ, उन, उनके द्वारा कहा गया। देन उसके बाद बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने और भी टर्म क्वाइन करा, जैसे कि, अ, ए, उन्होंने एक और टर्म क्वाइन करा, जैसे कि 1869 में एक जर्मन, अ, बायोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था अर्नस्ट हेकल। इसके बारे में हमने, अ, क्या कहते हैं Environmental Studies में ही पढ़ा था। उन्होंने लिटरली बताया कि भाई जो स्टडी ऑफ जो होम है वही आपका इकोलॉजी कहलाता है। उनके द्वारा एक और बातें कही गई, जैसे कि, अ, इकोलॉजी जो है वो ब्रांच ऑफ साइंस है जो कि डील करता है study of interrelationship between living organism and their surrounding, यानी आपस में जो संबंध है किनका, ऑर्गेनिज्म का Ecosystem के साथ उसके, या मैं बोलूँ सराउंडिंग के साथ, that's, that's, that is called the branch of, uh, ये सॉरी, uh, क्या कहते हैं इकोलॉजी, ठीक है। तो कुछ इन्होंने इस तरीके से उन्होंने इस चीज़ को डिफाइन करा था। देन उसके बाद हम बात करें साइंटिफिकली हम इकोलॉजी को किस तरीके से डिफाइन करते हैं, या फिर उन्होंने डिफाइन जो करा तो एक तरीके से उन्होंने डिफाइन करा कि भाई जो स्टडी है of inter relationship of organism with their surrounding, मतलब एक क्या है सेम, जितने भी साइंटिस्ट आते गए उन्होंने एक सेम टर्म का यूज करा है इंटर रिलेशनशिप और उसके क्या है किसके बिटवीन, ऑर्गेनिज्म और उसके सराउंडिंग के बिटवीन। देन उसके बाद अदर एक और डेफिनेशन आ जाता है जो कि डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट द्वारा दिए गए, जैसे कि वुडब्यूरी हैं 1954 में उन्होंने, अ, डिफाइन करा वही the science that investigates organism relation to their environment. यानी यहाँ पे भी देखिए क्या है कि ये कह रहा है कि जो ऑर्गेनिज्म है वो जो इन्वेस्टिगेट करते हैं, मतलब, अ, एक साइंस है जो इन्वेस्टिगेट करता है, एक पता लगाता है, क्या पता लगाता है कि ऑर्गेनिज्म जो है उसका जो रिलेशन है उसका एनवायरनमेंट के साथ क्या रिलेशन है, किस तरीके से रिलेशन है, वो चीज़ जो पता लगाता है, दैट्स कॉल्ड इकोलॉजी। फिर एक ईपी ओडम है, उन्होंने भी डिफाइन करा इकोलॉजी को, the study of structure function of nature, ठीक है। जो स्टडी, स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर मतलब जो हम स्ट्रक्चर को समझते हैं और किस तरीके से फंक्शन करता है हमारा नेचर, हमारा पर्यावरण, तो उस चीज को जो स्टडी करते हैं उसको इकोलॉजी। तो डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट हैं, अलग-अलग टर्म को यूज करा, अलग-अलग डेफिनेशंस को यूज करा, लेकिन आप देखिएगा कि सभी जो डेफिनेशन है उसका जो कोर पॉइंट है, या मैं बोलूँ एक महत्वपूर्ण बिंदु है, वो आपका यही है कि जो इंटर रिलेशनशिप होता है किसके बिटवीन, ऑर्गेनिज्म का सराउंडिंग के बिटवीन या ऑर्गेनिज्म का एनवायरनमेंट के बिटवीन, वही आपका क्या कहलाता है, इकोलॉजी कहलाता है। उस, उसकी जो स्टडी करते हैं हम वही बेसिकली आपका इकोलॉजी कहलाता है। तो आपका इकोलॉजी क्लियर हो गया, क्रिस्टल क्लियर, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
आपको ये दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर इकोलॉजी से रिलेटेड सवाल आ गया तो आप कर देंगे। देन उसके बाद हम बात, बात करेंगे हिस्ट्री ऑफ इकोलॉजी, ठीक है। क्या हिस्ट्री रही है इकोलॉजी की, या फिर इकोलॉजी को हम किस तरीके से उसकी हिस्ट्री को डिफाइन करते हैं। अगर हम बात करें, एक मैन है, मैन ने क्या है, मैन या जो भी है ह्यूमन बीइंग है, ह्यूमन बीइंग ने ही सबसे पहले, अ, क्या करा, हमारे अर्थ को या प्लेनेट को ऑक्यूपाई करा, ठीक है। शी ही जो भी है इसमें हो, उन्होंने लिखा है कि क्लोजली लिंक्ड होंगे अपने सराउंडिंग से, है ना, वो क्लोजली लिंक्ड हो चुके होंगे अपने सराउंडिंग से अगर उन्होंने ऑक्यूपाई करा। अर्ली मैन जो है वो ऑब्टेन करते हैं बेसिक नीड्स, जैसे कि आपका हो गया फूड, सिंपल सी बात है, जीने के लिए खाना चाहिए, क्लॉथिंग चाहिए, भाई ठंड से भी तो बचना होता है, शेल्टर चाहिए बारिश से बचने के लिए। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, सारी जो ज़रूरत की चीज़ें कहाँ से मिलेगी, कहाँ से मिलेगी? ये मैन है, ह्यूमन बीइंग है, जो भी है आपका, ये कहाँ से मिलेगी इसको? तो सिंपली ह्यूमन बीइंग को उसके नेचर से मिलेगी, ह्यूमन बीइंग को उसके एनवायरनमेंट से मिलेगी, ह्यूमन बीइंग को उसके सराउंडिंग से मिलेगी, ठीक है, सराउंडिंग से मिलेगी। तो डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स का इस्तेमाल किया गया है, आप भी चाहे तो इनमें से एक वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़्यादा आपको बढ़ा चढ़ा के लिखने की जरूरत नहीं है। हाँ, पेज भरने के लिए आप कर सकते हैं, क्योंकि IGNOU वाले बहुत ज़्यादा पेजेस देते हैं एग्जाम के समय और वो बच्चे भर तक नहीं पाते हैं, है ना। वहाँ पे लिखा रहता है extra seat is not allowed, तो एक्स्ट्रा सीट तब लेना बच्चा जब क्या कहते हैं वो पूरा सीट्स को भर पाए, है ना। तो आपको भी कोशिश करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीट्स भरें और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को डिफाइन करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। देन बात करें ग्रीक स्कॉलर हैं, इनका नाम है थियोफ्रेस्टस नाम है इनका। 370 से, अ, 250 बीसी के बीच में इन्होंने एक तरीके से इनका जो जीवन काल रहा। अ, देन उसके बाद इसमें कहा है कि इन, ये एक ऐसे पर्सन थे, पहले पर्सन थे जिन्होंने इंट्रोड्यूस करा एक साइंटिफिक इकोलॉजिकल अप्रोच पूरी दुनिया के सामने में कि भाई हम जो इकोलॉजी की बात करते हैं, भाई Environmental Studies हर कोई पढ़ता है, ऐसा नहीं है बेसिकली साइंस से, अ, साइंस वाले स्टूडेंट पढ़ते हैं या फिर कॉमर्स वाले या फिर आर्ट्स वाले, लेकिन अगर हम बात करें एक साइंटिफिक टर्म की बात करें, जो, जो साइंटिफिक अप्रोच की बात करें, तो वो पूरी दुनिया को बताना जरूरी है इकोलॉजी के बारे में, हाँ? तो बस उन्होंने क्या करा, इस चीज़ को डिस्क्राइब करा। क्या डिस्क्राइब करा, तो एक वही बताया उन्होंने सिंपल, अ, वर्ड में, रिलेशनशिप जो है ऑर्गेनिज्म का उसके एनवायरनमेंट के साथ, है ना, वही उनका साइंटिफिक टर्म बन गया। तो ये कैसे पागल बना रहे हैं, देखिए नॉर्मल सी चीज़ें जो कि अभी भी हम बात कर रहे थे, लेकिन उस समय के लिए जो ये थियो-, अ, थियोफ्रेस्टस जो है भाई, बीसी की बात करें, बिफोर क्राइस्ट, यानी बहुत पहले जो ये टर्म दिया गया, पहले, पहले व्यक्ति थे जो इन्होंने इस चीज को कॉइन करा, इन्होंने टर्म करा, जो कि एक बड़े, एक तरीके से देखे तो बड़ी उपलब्धि थी, है ना। अ, तो देन यहाँ पे हिस्ट्री रिकॉर्ड जो मेंशन है, survive in natural condition since ancient time, ठीक है। एशियन टाइम से ही क्या है, अ, वो क्या कहते हैं, जो भी आपका सर्वाइवल कंडीशन है ऑर्गेनिज्म का, क्या कहते हैं उसके नेचर के साथ, उसी के बारे में वो हिस्ट्री रिकॉर्ड्स बताते हैं कि भाई हिस्ट्री में भी ऐसा ही रहा है। बात करें एटीन सेंचुरी की, यूरोपियन नेचुरलिस्ट थे एक, उनका नाम था फ्रेंच जॉर्जस बफन था, जिनका सब ये क्या कहते हैं जीवन काल 1707 से 1788 यानी सेवनटीन हंड्रेड सेवन से 1788 से रहा है। उन्होंने इंट्रोड्यूस करा एक कॉन्सेप्ट को इकोलॉजी के, जिन्होंने डिस्क्राइब करा वही रिलेशनशिप का, रिलेशनशिप ऑफ एनिमल्स, यानी एनिमल का रिलेशनशिप उसके जो ऑर्गेनिक एनवायरनमेंट के साथ है। उन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था नेचुरल हिस्ट्री, तो उसमें उन्होंने इस चीज़ को मेंशन करा था। देन उसके बाद हम बात करें प्लांट जियोग्राफर थे, उनका नाम था कार्ल लुडविग विल्डो, विल्डनो, विल्ड, क्या, क्या नाम रखते हैं ये, विल्डनो नाम था इनका। तो देखिए क्या है, 1765 से 1812 तक के बीच में इनका भी स-, क्या रहा, स-, जीवन काल रहा। उन्होंने पॉइंट करा द रोल ऑफ एनवायरनमेंट या सराउंडिंग जो भी है आपका, डेवलपमेंट ऑफ वेजिटेशन, ठीक है, किस तरीके से हमारे आसपास में वेजिटेशन का डेवलपमेंट हो रहा है उस चीज़ को उन्होंने पॉइंट करा अपने वो जो भी उन्होंने, अ, बातें कही होंगी या फिर बुक लिखा हुआ। देन एक और स्वीडिश नेचुरलिस्ट थे जिनका नाम था कार्ल लिनियस। अरे भाई इन्हें कौन नहीं जानता, कार्ल लिनियस तो काफ़ी ज़्यादा फेमस है, है ना। इन्होंने, इन्होंने टैक्सोनॉमी दी, वो क्या नाम है, अ, जो आपका हायरार्की है उनके बारे में इन्होंने डिस्क्राइब करा, है ना, तो काफ़ी ज़्यादा फेमस है ये। इन्होंने एक तरीके से एक ग्राउंड करा, एक तरह ग्राउंड पे उन्होंने बताया कि भाई जो मॉडर्न इकोलॉजी है अराउंड 250 इयर्स एगो, यानी 250, 250 सालों के बीच में वो आपका, अ, जो भी चीज़ बता रहा है उसके बारे में बताया। उन्होंने बताया कि भाई ये जो है उन्होंने स्टडी करा, अ, मतलब अलग-अलग ऑर्गेनिज्म पे, जैसे कि प्लांट हो गया, एनिमल हो गया और भी, अ, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म है, एज वेल एज उन्होंने क्या है टाइप्स ऑफ मिनरल और सॉइल पे भी क्या करा एक तरीके से, अ, डिस्कस कर, ए, सॉरी, स्टडी करा। तो देखिए क्या है, develop, develop a study of naming plant, plant animal called is binomial nomenclature. हाँ, इन, इनके ही द्वारा बायोनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया गया था, जो कि आप जो टैक्सोनॉमी करते हैं ना, taxonomy, taxonomy is also the branch of bioscience, ठीक है, टैक्सोनॉमी, ठीक है। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म का नामकरण करना या नाम देना वो किस तरीके से किया जाए, किस तरीके से एक सिस्टम बनाया जाए, तो वो कार्ल लिनियस द्वारा ही किया गया था, ठीक है। उसके बाद क्या है, उनके सिस्टम के अकॉर्डिंग जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो कंसिस्ट करता है दो पार्ट, यानी पहला पार्ट होगा आपका जेनरा, दूसरा होगा आपका स्पीसीज। सिंपली हम जब भी टैक्सोनॉमी करते हैं तो हम क्या देखते हैं, सबसे पहले हम जेनरा देखते हैं, है ना, जेनरा देखते हैं एंड देन उसके बाद हम क्या है स्पीसीज देखते हैं कि भाई ये कौन सा स्पीसीज है, कौन से स्पेसिफिक एरिया में पाया जाता है। तो ये जेनरा प्लस स्पीसीज कर देते तो देन उसका हम क्या है टैक्सोनॉमी करते हैं। इसी टाइप के नेमिंग को हम बायोनॉमियल नोमेनक्लेचर कहते हैं, ठीक है। तो आपका जेनेरिक क्या हो गया, जेनेरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट होता है आपका, जिसके थ्रू आप क्या करते हो, नेमिंग करते हो। देन उसके बाद एक जर्मन, जर्मन एक्सप्लोरर थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट, ठीक है। इनका जो जन्म हुआ था सत्रह सौ उनसठ एंड अठारह सौ उनसठ में ये मारे गए थे, उनहत्तर है ये, सॉरी <laughs> हिंदी में दिक्कत हो जाती है। Sixty nine and fifty nine, eighteen fifty nine में ये इनकी डेथ हो गई। तो देखो क्या है, इन्होंने स्टडी करा था रिलेशनशिप, उन्होंने किसके बारे में करा, तो वेजिटेशन जो है, अब देखो इन्होंने एनिमल की जगह वेजिटेशन का नाम ले लिया, ठीक है। तो वेजिटेशन जो है environment of during his travels, उन्होंने जो भी वेजिटेशन को एक्सप्लोर करा, देखा उन्होंने उसके एनवायरनमेंट से, है ना। तो देन देखो क्या है, various part of the world, वो पूरी दुनिया में घूमे और पूरी दुनिया में कई सारे वेजिटेशन के बारे में जाना, उनका सराउंडिंग से रिलेशन के बारे में। तो उन्होंने एक तरीके से कंपाइल करा, एक बुक कंपाइल करा जिनका नाम था वॉयज ऑक्स रीजन इक्विनॉक्सिलिस, है ना, बड़ा ही अजीब गरीब नाम है। तो इन्होंने एक बुक कंपाइल करा, इसमें उन्होंने इसमें ये डिस्क्राइब करा है कि भाई जो वेजिटेशन जोन है वो बेस्ड होते हैं अपने लैटिट्यूड और अल्टीट्यूड पे, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट लैटिट्यूड और अल्टीट्यूड में। ये जस्ट आपके आ, क्या कहते हैं, जब हम अर्थ बनाते हैं जियोग्राफी में एंड देन उसमें लैटिट्यूड अल्टीट्यूड देते हैं ना, तो just different different latitude altitude में गए वो, और वो वेजिटेशन जोन है उनके लैटिट्यूड अल्टीट्यूड के हिसाब से ही डिस्क्राइब किए जाते हैं, बेस्ड होते हैं। देन उसके बाद क्या है, उन्होंने कोरिलेट करा भाई वेजिटेशन और उसके एनवायरमेंटल करेक्टरिस्टिक्स के साथ, और उन्होंने एक क्वाइन करा टर्म, इसका नाम दिया प्लांट एसोसिएशन। प्लांट का एसोसिएशन किसके साथ, देन उसके एनवायरमेंट के साथ, उसके इकोलॉजी के साथ। देन देखिए क्या, चार्ल्स डार्विन थे 1809 से अठारह यानी 1809 से 1882 के बीच में उन्होंने एक थ्योरी दी जिनका नाम था नेचुरल सिलेक्शन। इसके बारे में हम जानते भी होंगे, हमने छोटी क्लासों में पढ़ा है इनके बारे में। देखिए ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, यानी उसमें क्या है, नेचुरल सिलेक्शन जो थ्योरी थी वो अपने एक बुक में लिखते हैं जिनका नाम था ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। याद रखिएगा चार्ल्स डार्विन ने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नाम की एक बुक लिखी थी, ठीक है। अगर छोटा मोटा क्वेश्चन बनता है तो आप कर दोगे। देन उसके बाद क्या है, कंपेयर करा उन्होंने सिमिलैरिटीज और डिसिमिलैरिटीज किन के बिटवीन, तो स्पीसीज और क्या है वो जो डिफरेंट डिफरेंट रीजन में पाए जाते हैं उनके बेसिस पे उन्होंने क्या है कंपेयर करा उसकी सिमिलैरिटीज एंड डिसिमिलैरिटीज को, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और उन्होंने एक एट्रीब्यूट डिफरेंस को बताया, एट्रीब्यूट यानी कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंस कह सकते हैं, हाँ। तो स्पीसीज और उसके जियोलॉजिकल बैरियर के बिटवीन, ठीक है, यानी कोई स्पीसीज है और किस जियोलॉजिकल बैरियर के अंदर, जियोलॉजिकल बैरियर कई तरीके से होता है, वाटर, वाटर हो सकता है, लैंड जियोलॉजिकल बैरियर हो सकता है, माउंटेन जियोलॉजिकल बैरियर हो सकता है, कुछ भी आपका हो सकता है, ठीक है, जिसके थ्रू अलग अलग स्पीसीज का फॉर्मेशन भी होता है आपका, है ना। हमने जस्ट पढ़ा भी है अपने, ये भी छोटी क्लासों में या फिर आगे हम पढ़ेंगे अगर नहीं पढ़ा हमने तो जियोग्राफी, ये सॉरी जूलॉजी में।
तो देखिए क्या है, ये जो थ्योरी है उनका बेस्ड था एक कॉन्सेप्ट के ऊपर जो कंपटीशन बिटवीन द स्पीसीज, यानी एक तरीके से स्पीसीज के बीच बिटवीन क्या है कंपटीशन चल रहा। आप सभी को मालूम ही होगा कि भाई इस अर्थ पे वही सर्वाइव कर पाएगा जो आ, क्या कहते हैं जो ज़्यादा एडेप्टेबल होगा या फिर जो ज़्यादा उस चीज़ को एडप्ट कर पाएगा जो चेंजेस हो रहा है हमारे एनवायरनमेंट में, ठीक है। तो क्या है, जस्ट एक कंपटीशन चल रहा है ना डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज के बिटवीन। तो एक कॉन्सेप्ट है जिसमें कहा गया है कंपटीशन बिटवीन स्पीसीज। देखिए क्या है, हार्बर्ट स्पेंसर जो है 1822 1903 के में उन्होंने क्या है एक कंसीडर करा कि जो फाउंडर थे सोशल इकोलॉजी के, नहीं सॉरी, उन्हें क्या है हार्बर्ट स्पेंसर को कंसीडर किया जाता है किसके रूप में, तो founder of social ecology. Social ecology जो बताता है कि भाई जो सर्वाइवल जो है of the fittest, survival of the fittest, यानी एक तरीके से यहाँ पे लिखा है क्या, लिखा है नहीं लिखा है, तो देखिए सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट यानी जो फिट है बंदा वही सर्वाइव कर पाएगा ना, तो वही fittest, survival of the fittest. तो some of the studies carried out nineteen century focused on the animal behaviour. अब उन्नीसवीं सदी आते आते हम क्या है इन सभी चीज़ों को शिफ्ट कर दिया हमने एनिमल बिहेवियर पे। भाई एनिमल किस तरीके से बिहेव करता है, किस तरीके से वो वर्क करता है, उसके बारे में भी हमें जानना जरूरी थी था। तो देन देखिए contribution of some renowned ecologist. देखिए हम कुछ कंट्रीब्यूशन के बारे में जानेंगे बीच बीच में, है ना, ये बुक मैंने जस्ट डाउनलोड की है, इसमें कुछ उल्टा सीधा डाल दिया है, छोड़िए। तो देखिए क्या है जो कंट्रीब्यूशन था बहुत ही जाने पहचाने रिनोड है ना, फेमस इकोलॉजिस्ट है ना, उन्होंने एक तरीके से कंट्रीब्यूट करा था lot of the development of ecological studies, यानी जो इकोलॉजिकल स्टडीज जो हम पढ़ते हैं उसके बारे में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करा। जैसे कि अभी हम इनकी पूरी की पूरी लिस्ट पढ़ेंगे, ठीक है, जानने की कोशिश करते हैं। ये जैसा आपके एग्जाम में डायरेक्टली तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन बट हम क्या है जानना जरूरी है, इनके कंट्रीब्यूशन को जानेंगे आज, तभी हम इनके कारण ही इतनी चीज़ों को हम जान पा रहे हैं। तो देन देखिए क्या है, लवेजियर है, इनका नाम है लवेजियर एंड द ससुरे, ससुरे नाम है ये, सस्योर नाम, सस्योर नाम है इनका, ठीक है, ससुरे मत पढ़िए। देन देखिए ईयर 1834, 1790, क्या है 1794 के बीच में उन्होंने कंट्रीब्यूट करा है इकोलॉजी के फील्ड में। उन्होंने डिस्क्राइब करा भाई नाइट्रोजन साइकिल, नाइट्रोजन साइकिल आज जो हम पढ़ते हैं किस तरीके से नाइट्रोजन फिक्स होता है डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म के थ्रू या फिर डिफरेंट डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू, तो उन्होंने एक तरीके से डिस्क्राइब करा नाइट्रोजन साइकिल को। एंड उसके बाद डिफाइन करा various compartment of biosphere, biosphere को अलग अलग कंपार्टमेंट में डिफाइन करा, जिसके बारे में हमने Environmental Studies में पढ़ा था। तो क्या थे ये, तो आपका एटमॉस्फेयर हो गया, हाइड्रोस्फीयर हो गया, लिथोस्फीयर हो गया, इनको इनके बारे में भी हम अच्छे से इनको एक एक क्या कहते हैं कंटेंट को, कंपार्टमेंट को हम डिस्क्राइब करेंगे आगे। देन उसके बाद देखिए क्या है, थॉमस रॉबर्ट माल्थस जो थे उन्होंने 1766 टू 1834 के बीच में उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया जिनका मेन फोकस था पॉपुलेशन के ऊपर, ठीक है। तो पॉपुलेशन के बिटवीन उन्होंने एक क्या दिया, एक कॉन्सेप्ट दिया। देन बात करें जियोफ्रे सेंट हिलेर हिलायर के बारे में जानते हैं तो 1805 से 1861 के बीच में उन्होंने क्या है, इथोलॉजी को डिस्क्राइब करा, ठीक है। Ethology and ecology, ethology and ecology. Ethology क्या होता है मालूम है आपको? इथोलॉजी होता है study of behaviour, study study अरे क्या लिख रहा हूं मैं, study of behaviour of animal under natural condition, ठीक है। जो भी नेचुरल कंडीशन में जो आ, भी ऑर्गेनिज्म या मैं बोलूं एनिमल जो है बिहेवियर करता है, बिहेवियर करता है उसके उसके अकॉर्डिंग क्या करता है, प्रतिक्रिया देता है, एक तरीके से कहें हम रिप्लाई करता है, तो देन वही आपकी स्टडी क्या कहलाती है, इथोलॉजी कहलाती है, ठीक है। तो देन उसके बाद क्या है, उसके बाद आपका टर्म देता है इकोलॉजी, ठीक है। तो इन्होंने फिर बाद में इकोलॉजी टर्म को कॉइन करा। देन उसके बाद आते हैं गार्डनर। गार्डनर ने 1831 से 1898 के बीच में उन्होंने अकाउंट करा कि इनका एक तरीके से वेजिटेशन और सक्सेस, एक तरह succession, vegetation and succession, and उन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था प्लांट लाइफ ऑफ दानुबे, ठीक है, बेसिन, दानुबे बेसिन। तो कुछ इस तरीके से उन्होंने वेजिटेशन के बारे में एक पूरी की पूरी किताब लिख दी। अर्न्स्ट हेकल थे, अर्न्स्ट हेकल ने 1834 से 1919 के बीच में उन्होंने कॉइन करा इकोलॉजी टर्म को, है ना। ये फर्स्ट टाइम था जो कि क्या है, साइंस में हमने इकोलॉजी टर्म को कॉइन करा। देन उसके बाद आ जाते हैं, इनका नाम है ए चिम्पर, है ना, चिम्पर नाम है इनका। तो इसका सिन चिम्पर जो है 1856 से 1901 के बीच में उन्होंने क्या है, रीजनल फ्लोरा के बारे में एक बुक तैयार की जिनका नाम था प्लांट जियोग्राफी, ठीक है। एंड उसके बाद आते हैं अल्फ्रेड रसल वॉलेंस, ठीक है, 1858 के बिटवीन। तो इन्होंने क्या करा, उन्होंने प्रपोज करा जियोग्राफी, यानी उसमें क्या है, एनिमल स्पीसीज के बारे में जब हम डिस्कस करते हैं तो वही एनिमल स्पीसीज के बारे में जियोग्राफी उन्होंने डाला, ठीक है। उन्होंने ग्रुप करा लिविंग ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग कम्युनिटीज में, है ना। उनके बाद आते हैं कार्ल मोबियस 1877 में, ठीक है, उन्होंने बायो कोएनोसिस के बारे में डिस्क्राइब करा, ठीक है। इसका मतलब होता है लिविंग कम्युनिटी, यानी जो भी लिविंग कम्युनिटी हमारे आसपास मौजूद है उनके बारे में उन्होंने एक तरह से डिस्क्राइब करा। देन उसके बाद आता है जे वार्मिंग, ठीक है, not global warming, J warming. तो देखिए क्या है, 1841 से 1924 के बिटवीन इन्होंने क्या करा, इंटीग्रेट करा morphology, physiology, taxonomy and biography को एक सिंगल ब्रांच में, जिसको हम क्या कहते हैं, साइंस, ठीक है। तो साइंस में मॉर्फोलॉजी, फिजियोलॉजी, टैक्सोनॉमी, बायो जियोग्राफी को एक तरीके से ब्रांच किया गया। देन उसके बाद उन्होंने राइट करा एक प्लांट इकोलॉजी जिनका नाम था प्लांटेस प्लांटेस ऑफ फंड, ठीक है। उसके बाद डिस्क्राइब करा वेरियस टाइप ऑफ वेजिटेशन को भी उन्होंने इंट्रोड्यूस करा। आ, क्या है ये हाइड्रोफाइट्स, जीरोफाइट्स। हाइड्रोफाइट्स क्या होते हैं? जो वाटर में पाए जाने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है। एंड जीरोफाइट्स क्या होते हैं आपके? तो जीरोफाइट्स होते हैं आपके ड्राई रीजन में पाए जा, पाए जाने वाले, ठीक है, ड्राई रीजन में कौन कौन से पाए जाते हैं? तो कैक्टस हो गया ना आपका, कैक्टस आपका ड्राई रीजन में पाया जाता है, इसलिए इसको हम जीरोफाइट्स कहते हैं। वाटर में आपका क्या हो गया, जो भी आपके वाटर में जो पाए जाने वाले स्पीसीज हो गए, प्लांट्स हो गए, वो आपके हाइड्रोफाइट्स कहलाएंगे। देन उसके बाद हेलोफाइट्स क्या होते हैं? तो ये होते हैं salt tolerant. Salt tolerant means यानी ये सॉल्ट में, सॉल्टी वाटर में या क्या कहते हैं स्लाइन वाटर में ये पाए जाते हैं। देन उसके बाद मीसोफाइट्स हो गए। मीसोफाइट्स आपके किस टाइप के होंगे? तो ये ना ज़्यादा इनको ड्राई रीजन चाहिए और ना ज़्यादा इनको वाटरी रीजन चाहिए, ठीक है। तो ऐसा रीजन यानी सेडर रीजन चाहिए जहाँ पे ज़्यादा पानी और ना ज़्यादा कम पानी की, मतलब ड्राई रीजन भी नहीं होना चाहिए। वैसे प्लांट्स आपके कहाँ होते हैं? तो आपके आ, क्या कहलाते हैं? मीजोफाइट्स कहलाते हैं। जैसे कि डेजी का प्लांट आपने देखा होगा, तो ये आपका क्या है? आपका मीजोफाइट है, है ना। देन उसके बाद देखिए क्या है, एक और वार्मिंग आ गए, ये इनका नाम है यूजीनियस वार्मिंग, ठीक है, जीनियस वाले वार्मिंग है। 1841 1924 में इन्होंने एम्फेसिस करा, एम्फेसाइज करा जो रोल है BIOTIC फैक्टर्स का, उन्होंने इंट्रोड्यूस करा कि भाई एडेप्टेशन को भी इंट्रोड्यूस करा एंड एक्सप्लेन करा behaviour of species under set environmental condition, ठीक है, किस तरीके से बिहेवियर होता है आ, कुछ स्पेसिफिक अंडर क्या कहते हैं सेट ऑफ एनवायरमेंटल कंडीशन, ठंडे इलाके में किस तरीके से आ, क्या कहते हैं बिहेवियर करते हैं, मतलब जो भी आपका, ऐसा नहीं है कि टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, बहुत सारी चीज़ों पे। यहाँ पे अबायोटिक फैक्टर्स की बात की गई है, तो अबायोटिक फैक्टर में आपके बहुत। देन उसके बाद क्या है, वो फाउंडर थे इकोलॉजिकल प्लांट जियोग्राफी के भी, है ना। देन उसके बाद आते हैं व्लादिमीर वेर्नाडस्की के बारे में। तो 1869 में, 1869 टू 1939 के बीच में उन्होंने क्या करा, एक कॉन्सेप्ट दिया जिनका नाम था बायोस्फीयर, ठीक है। बायोस्फीयर हम जानते हैं, उसके बारे में हम डिस्क्राइब करेंगे बाद में। देन उसके बाद एच सी कॉलेस आते हैं। एच सी कॉलेस ने एक तरीके से वेजिटेशन के वेजिटेशन डायनेमिक्स, जो वेजिटेशन में चेंजेस हैं एंड इकोलॉजिकल सक्सेशन है, उनके बारे में उन्होंने एक पब्लिश करी किताब, ठीक है, 1869 टू 1839 के बीच। फिर एक है आर्थर जी टैंसले, ठीक है, इन्होंने क्या करा, उन्होंने कंबाइन करा लिविंग ऑर्गेनिज्म और उसके फिजिकल एनवायरनमेंट को एक सिस्टम है जिसको दिया एक टर्म Ecosystem, ठीक है, यानी एक सिस्टम में कि लिविंग ऑर्गेनिज्म और उसके फिजिकल एनवायरनमेंट एक साथ रहते हो तो वो आपका Ecosystem कहलाता है। एटीन, 1936 में इन्होंने ये चीज क्वाइन करा। देन उसके बाद एक तरीके से आ, वो क्या थे, फाउंडर थे ब्रिटिश इकोलॉजिकल सोसाइटी के, ब्रिटिश इकोलॉजिकल सोसाइटी के फाउंडर थे।
1871 से 1955 के बीच में। देन उसके बाद आते हैं फ्रेडिक फ्रेडरिक है ये ई स्लेमेंट क्लेमेंट्स है स्लेमेंट्स तो 1874 से 1945 के बीच में उन्होंने एक बुक पब्लिश करी जो कि इसमें फाइटोग्राफी के बारे में बताया गया था नॉर्थ अमेरिका में। आपको बता दूं नॉर्थ अमेरिका जो है वेजिटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रिचेस्ट कंट्री है, ठीक है, बहुत सारे वेजिटेशन आपको वहाँ मिल जाएंगे। एंड उन्होंने कंसीडर करा इकोलॉजी को as a the science of community, ठीक है, यानी जो कम्युनिटी है, साइंस की जो कम्युनिटी है उसको हमने ऐसे कंसीडर करा। उन्होंने स्टेट करा कि भाई जो डेवलपमेंट है प्लांट कम्युनिटी का is a complex process. Plant community का जो डेवलपमेंट होता है वो क्या है, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, growing through the different stages, और वो क्या है अलग अलग स्टेजेस में आपको क्या है ग्रो होते हुए दिख जाएंगे। देन उसके बाद वी ई सेल्फोर्ड है, वी ई सेल्फोर्ड बताते हैं 1877 से 1968 defined ecological science of communities, ठीक है, कम्युनिटीज जो है इकोलॉजिकल साइंस मतलब जो ये साइंस ऑफ कम्युनिटीज है उसी को उन्होंने इकोलॉजी टर्म डिफाइन करा। देन उन्होंने एक टर्म दिया फूड वेब और बायोम। फूड वेब यानी एक तरीके से आप क्या आपका क्या है एक चेन बन जाता है एक तरीके से, बहुत सारे जो ऑर्गेनिज्म एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं, और बायोम, बायोम को भी हम डिस्क्राइब करेंगे। He showed inter relationship between the plant and animals, ठीक है, उन्होंने एक तरीके से रिलेशनशिप बताया प्लांट और एनिमल्स के between. Then Charles E Elton जो है 1900 टू 1991 के बीच में उन्होंने उन्हें फादर ऑफ एनिमल इकोलॉजी भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने फूड चेन को अच्छे से डिफाइन करा एंड फूड साइकिल के बारे में भी बताया, है ना। उन्होंने एक बुक नाम दी जिसका नाम था एनिमल इकोलॉजी। देन उसके बाद आर हेसे पे आ जाते हैं, इन्होंने एक बुक लिखी जिनका नाम है इकोलॉजिकल एनिमल जियोग्राफी, उसके बारे में बताया। देन उसके बाद एवेलाइन हचिसन जो है उन्होंने उन्हें कहा जाता है फादर ऑफ मॉडर्न इकोलॉजी। क्यों? क्योंकि उन्होंने एक तरीके से इम्यूनोलॉजी, एंटोमोलॉजी एंड मैथमेटिकल क्या कहते हैं थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन के बारे में या उसके डायनेमिक्स पॉपुलेशन में किस तरीके से चेंज हो रहा है उसके बारे में इंट्रोड्यूस करा है ना, कॉन्सेप्ट ऑफ नीच, ठीक है। तो इम्यूनोलॉजी तो हम पढ़ेंगे, इम्यूनोलॉजी है ये, इम्यूनोलॉजी नहीं है, ठीक है, इम्यूनोलॉजी और एंटोमोलॉजी ये दोनों डिफरेंट ब्रांच है। देन उसके बाद देखिए क्या है, व्लाम व्लादिमीर फर्स्ट ब्रेदनस्की, उन्होंने एक और चीज़ बताया 1920 में, उन्होंने डिटेल आइडिया बताया बायोस्फीयर में और डिस्क्राइब करा बायोजियोकेमिकल साइकिल्स के बारे में। देन क्रिस्टन क्या नाम है रॉकियर, इन्होंने कॉन्सेप्ट रखा किसके, लाइफ फॉर्म इन प्लांट्स, ठीक है, लाइफ फॉर्म जो होता है प्लांट्स के अंदर उसके बारे में। William Wheeler and Charles Carpenter, इन्होंने बताया कि भाई जो कॉन्सेप्ट है बिहेवियर इकोलॉजी उसके बारे में उन्होंने डिस्क्राइब करा। देन उसके बाद आते हैं मैकफाइडन, देन उन्होंने 1957 में एम्फेसिस करा the role of relationship between living organism and environment के बाद। देन जे ब्राउन बलकुनेट, ठीक है, 1858 में उन्होंने स्टडी करी लेक इकोलॉजी के बारे में, और वो ट्रेंड हुए कहाँ पे, आ, मतलब उन्होंने ट्रेंड करा कि दो इंडियन इकोलॉजिस्ट थे, इनका नाम था आर मिश्रा एंड उसके बाद जी एस पुरी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा अच्छा खासा रोल रहा इनका। देन उसके बाद आ, इनका नाम है यूगेन पी ओडम, इन्होंने डिफाइन करा इकोलॉजी को साइंस ऑफ Ecosystem, यानी Ecosystem का जो साइंस है उसको उन्होंने डिफाइन करा। देन उसके बाद कंट्रीब्यूट करा मॉडर्न इकोलॉजी को के डेवलपमेंट में एक तरीके से रोल अदा किया इन्होंने। उन्होंने बहुत सी बुक्स है जैसे कि fundamental of ecology and ecology and basic ecology, उसमें इन्होंने इस, इन चीज़ों को डिफाइन करा। देन एक और बार ये ओडम, ये दूसरे वाले ओडम है, होवर्ड टी ओडम है, तो इन्होंने कन्फर करा, सॉरी को फाउंडर है वो किसके, ecosystem ecology and thermodynamics. Thermodynamics हम पढ़ेंगे बी सी एस सी टी में। देन आर ए लिंडमैन जो है उन्होंने कॉन्सेप्ट रखा इकोलॉजिकल एनर्जेटिक्स, इकोलॉजिकल एनर्जेटिक्स, ठीक है, एनर्जेटिक्स पढ़ेंगे हम। He traced energy relationship within the organism present in a lake community. उन्होंने एक तरीके से ट्रेस करा एनर्जी को, जो कि एक तरीके से एनर्जी के रिलेशनशिप को उसके ऑर्गेनिज्म के साथ, है ना, जो कि आपके लेक में रहने वाले कम्युनिटीज हैं, है ना, उनके लिए। और उन्होंने एक इकोलॉजिकल मॉडल दिया जो कि कॉन्सेप्ट था इकोलॉजी, Ecosystem इकोलॉजी का, ठीक है। उसके बाद बॉर्मन जे एस ओहिसन, उन्होंने वर्क करा cycling of nutrients and water के बारे में 76 में, 1976 में उन्होंने। फिर उसके बाद आर जी वेगर्ट है 1976 में उन्होंने स्टडी करा इकोलॉजिकल एनर्जेटिक्स के बारे में। Harpers 1977 unified study of animals and plants began and Mortimer 1981 में उन्होंने अपडेट करा population of ecology. B Bollens R B Cook eighteen nineteen eighty three, है ना, उन्होंने volume on major biogeochemical cycle and their interaction, ठीक है, जिस तरीके से बायोजियोकेमिकल साइकिल होती है और जो इंटरेक्शन होता है उनके बिटवीन, उनको बारे में। तो देखिए इन सब का पढ़ने का ये उद्देश्य था क्योंकि भाई एग्जाम में आए चाहे ना आए, इनका जो बहुत बड़ा हमारे एक तरीके से हमारे एनवायरनमेंट के लिए, हमारे इकोलॉजी में जो बड़ा एक योगदान दिया है, इनको हम भुला नहीं सकते, ठीक है। आज का, आज की जो किताब है, पुस्तिका है, बुक है, उसको हम कंप्लीट नहीं कर सकते इन, इन साइंटिस्ट के बिना, ठीक है। तो इसलिए मैंने इन चीज़ों को डिस्क्राइब करा, ठीक है। बाकी हमारे ये पेपर में आएगा नहीं आएगा वो अलग बात है, लेकिन इनको पढ़ना जरूरी था हमारे लिए, बहुत रिस्पेक्टेड लोग हैं। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या है, अगर हम इंडियन सिनेरियो की बात करें, अभी तक तो हमने देखा कि ये भाई ये तो एक तरीके से वेस्टर्न प्रोस्पेक्टिव था, यानी जो वेस्टर्न आइडियाज़ थे, वेस्टर्न जो थ्योरीज थी, या फिर मैं बोलूँ वेस्टर्न कॉन्सेप्ट थी, उनके बारे में हमने स्टडी करी, उनके साइंटिस्ट के बारे में। अब हम कुछ इंडियन सिनेरियोज के बारे में जानते हैं, जिसके बारे में बेसिकली क्या है कि वो सही से लिखा नहीं गया, सही से डिस्क्राइब नहीं किया गया। लेकिन अगर हम बात करें जो एशियन क्लासिकल एपिक्स है, यानी हमारी होली बुक्स है, हमारी जो प्राचीन किताबें हैं, पवित्र किताबें हैं, उनमें जैसे कि रामायण हो गया, महाभारत हो गया, वेदास हो गया, या फिर संहिताज हो गया, ब्राह्मणज हो गया, तो ये सभी चीज़ों में और भी यहाँ पे आर्यन, आर्यंकाज हो गया, उपनिषद हो गया, ये एक तरीके से प्रोवाइड करते हैं, जिसमें क्या है मेंशन किया गया है बेसिक इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट के बारे में। बहुत से लोग कम जानते होंगे, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो भी बहुत कम जानते होंगे कि भाई इंडिया भी इन सब चीज़ों में आगे था। जी हाँ, ये इन सभी से मतलब जितने वेस्टर्न आइडियाज़ उनसे हम क्या है कई स्टेप्स आगे चल रहे थे। जैसे कि बात करें चरक संहिता की बात करें या फिर सुश्रुता संहिता की बात करें, ये एशियंट इंडियन टेक्स्ट मेडिसिन की बुक है, किताबें हैं जिनके बारे में कई सारे मेडिसिन के उल्लेख किए गए हैं, उसमें मेडिसिन के नाम बताए गए हैं, ठीक है। जैसे कि आजकल वेस्टर्न में, वेस्टर्न कंट्रीज में सर्जरी वगैरह किया जाता है, है ना, तो सर्जरी जो है उसके बारे में भी लिखा गया है, किस तरीके से जो रोल होता है प्लांट का ट्रीटमेंट करने के लिए ह्यूमन एलिमेंट्स के लिए, है ना। तो मतलब काफ़ी सारी जानकारी ये सारी किताबों में मिलता है। देन ये रिकॉर्ड्स जो हैं एक तरीके से ये दर्शाता है, शो करता है कि भाई जो पीपल है जो एशियन टाइम में रहते थे उनको इनके बारे में काफ़ी अच्छी खासी प्लांट के बारे में और एनिमल इकोलॉजी के बारे में काफ़ी अच्छी खासी नॉलेज थी, ठीक है, कि कौन सा प्लांट कौन से एनिमल के टिश्यू पे वर्क करेगा। अगर उस समय वो चीज़ मालूम चल जाए तो एक तरीके से हम कह सकते हैं ना काफ़ी ज़्यादा आपका एडवांस उस समय मेडिकल सिस्टम हुआ करता था, ठीक है, जो कि आने वाले समय में एक तरीके से कुछ चुनिंदा लोगों तक ही सीमित रह गया, जो कि हमारे जो आपके आयुर्वेदा के जो बड़े-बड़े वो बनते फिरते हैं ना, तो ये इस चीज़ों को फैलाया नहीं गया, ये जो कि बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण, अनफॉर्चुनेटली हम सभी को इस चीज़ का ज्ञान नहीं मिल पाया और शायद कभी किसी ने जानने की भी कोशिश नहीं करी होगी इस चीज़ के बारे में। तो जो बेसिक कॉन्सेप्ट है इकोलॉजी के बारे में, जो इंडिया में जिसकी जो शुरुआत हुई, जो जिसमें हम स्टडी करते हैं फॉरेस्ट वेजिटेशन और फॉरेस्ट ऑफिसर्स, मतलब फॉरेस्ट ऑफिसर्स द्वारा बताया जाता है। फर्स्ट कॉम्प्रहेंसिव अकाउंट की बात करें जो कि आपका प्रोफेसर, इनका नाम है डजियन फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद, यानी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से थे। उन्होंने एक फर्स्ट कॉम्प्रहेंसिव अकाउंट बताया उनके बारे में, एकदम डिटेल में उस चीज़ को बताया। क्या बताया उन्होंने, डिस्कस करा कि भाई जो रोल है एनवायरमेंटल का, एनवायरमेंटल सक्सेशन का है, तो उस चीज़ को उन्होंने डिफाइन करा है ना, उनको अलग-अलग कम्युनिटीज में। Extensive synecological studies were carried out the grassland on the forest communities. Synecology क्या होता है? सिन इकोलॉजी, ठीक है, यानी जब हम क्या करते हैं ग्रुप ऑफ जो एनिमल हो गया या फिर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म हो गया, ये ज्यादा अच्छा रहेगा। जब क्या करते हैं ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म का रिलेशनशिप उसके एनवायरनमेंट से निकालते हैं with their environment, that's called synecology, ठीक है। याद रखिएगा सिनेकोलॉजी क्या होता है, तो यानी एक्सटेंसिवली हमने सिनोलॉजिकल स्टडीज किया और उससे हमें क्या है कि भाई वो carried out on the grass land, grass land में किस तरीके से बहुत सारे जो ऑर्गेनिज्म हैं वो एक तरीके से एनवायरनमेंट के साथ किस रिलेशनशिप में रहते हैं, एंड उसके बाद फॉरेस्ट कम्युनिटीज जो हैं डिफरेंट डिफरेंट इंडिया में जो पाए जाते हैं उनके बारे में हमने स्टडी करने के बारे में सोचा। देखिए प्रोफेसर आर मिश्रा जो हैं 1944 में से 1945 के बीच में उन्होंने स्टडी करा इकोलॉजी ऑफ एक्वेटिक प्लांट्स, यानी जो एक्वेटिक प्लांट जो ब्रायोफाइटाज होते हैं ना, जो एल्गीज होते हैं, है ना, आप अभी अभी हम पढ़ के आए, तो वो सारे कैसे होते हैं, एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं कई, तो उनको एक तरीके से रेफर करा किसमें, तो फादर उनको बताया जाता है कि ये फादर ऑफ इंडियन इकोलॉजी भी कहलाते हैं, क्योंकि इन्होंने एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा उच्च क्वालिटी की एकदम है ना हायर क्वालिटी का एक, एक तरीके से उन्होंने चीज़ों को डिस्क्राइब करा है ना। और देखिए क्या है, he gave methods of soil analysis and establishing society of trip tropical ecology, ठीक है। और क्या है कि उन्होंने मेथड भी दिया कि भाई इस तरीके से हम अपने सॉइल को, मिट्टी को एनालिसिस कर सकते हैं, और स्टेब्लिश करा एक सोसाइटी को जिसका नाम था ट्रॉपिकल इकोलॉजी 1958 में, है ना। सोशल ऑफ इकोलॉजी ये भी है आपका, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो आपका है बी एच यू 1960 में इसका एक अलग से फैकल्टी को स्टेब्लिश किया गया। देन बात करें इसकी जो स्टडीज़ है एडवांस्ड और इकोलॉजी कॉन्सेप्ट है were link to their disciplines biology and science, ठीक है। यानी जो स्टडी है वो एडवांस है आपको मिलेगी, और इकोलॉजी कॉन्सेप्ट जो है वो लिंक होंगे किससे, दूसरे डिसिप्लिन्स हो गए जैसे कि आपका बायोलॉजी हो गया, साइंस हो गया, इनसे क्या होंगे ये आपस में लिंक्ड मिलेंगे। कौन, इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स। जैसे कि अभी हम पढ़ रहे हैं ऐसा लग रहा है कि हम साइंस ही पढ़ रहे हैं ना, तो यही आपको लिंकेज आपको देखने को मिलेगा। ये जो पैसेज ऑफ टाइम है, इकोलॉजी है, रिसर्चर्स जो उन्होंने एक तरीके से एक अप्लाइड करा किसके लिए, ह्यूमन वेलफेयर के, यानी मानव की सेवा में, है ना, मानव की सेवा में ये चीज़ों को समर्पित कर दिया एक तरीके से, है ना। देन उसके बाद क्या है, studies on the effect of the changes of environmental condition such as the pollution of their types of vegetation and their compartment components environment were initiated. जैसे कि इसमें लिखा है कि हम जो स्टडी करते हैं किसका, इफेक्ट ऑफ चेंजेस, यानी किस तरीके से बदलाव हो रहा है हमारे एनवायरमेंटल कंडीशन में, जैसे कि आपका पॉल्यूशन हो गया है ना, वेरियस टाइप के आपके आ, क्या है वेजिटेशन है, और क्या है कंपोनेंट्स हो गया एनवायरमेंटल का, जो कि वो इनिशिएट होते हैं, उन सब के बारे में हम क्या है एक तरीके से डिस्क्राइब करते हैं। बहुत सी एजेंसी है जैसे कि आपका एम ए बी है, ये क्या है मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम जो कि आपका यूनेस्को द्वारा संचालित है। एंड उसके बाद क्या है आई यू सी एन जो है आपका international union for conservation of natural and natural resources, ठीक है, ये भी आपका एक और संगठन है। देन उसके बाद ये कहाँ पे आपका, ये आपको स्विट्जरलैंड में मिल जाएगा, जो कि फोकस करता है उनके वर्क को, है ना, जो कि बायोलॉजिकल बेसिस और प्रोडक्टिविटी के बारे में बताते हैं, जो कि ह्यूमन वेलफेयर के लिए काम करते हैं, ठीक है। मतलब एक तरीके से मानव के लिए, मानव विकास के लिए एक तरीके से बनाया गया है। देन उसके बाद एस ए क्यू वन देखिए, सेल्फ असाइनमेंट क्वेश्चन वन, इसमें डिस्कस करने कह रहा है कि भाई डिफरेंट डिफरेंट जो कंट्रीब्यूशन है वेरियस साइंटिस्ट का, उसको आपने क्या करना है मॉडर्न इकोलॉजी में उसको डिस्क्राइब करना है, डिस्कस करना है। तो कर दोगे आप, मुझे बताना पड़ेगा ये चीज़, है? ये चीज़ आप कर लेना, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है, बहुत ईजी है ये, ठीक है।
देन उसके बाद देखो आ, बात करते हैं हम सब डिवीजन ऑफ इकोलॉजी की। क्या है guys, sub division of ecology, यानी कई सारे हम क्या है डिविजन्स में कर लोगे ना, ये कर लेना गाइस, ये पाँच से दस नंबर का अगर इस टाइप का क्वेश्चन बनता है तो आ जाएगा, वैसे तो मेरे अकॉर्डिंग नहीं आना चाहिए, ठीक है, तो आप छोड़ देना। <laughs> देन देखिए सब डिवीजन ऑफ इकोलॉजी की बात करें, इकोलॉजी जो है डिवाइड हम उसको दो तरीके से करते हैं, ठीक है। पहला हम एनिमल इकोलॉजी एंड दूसरा, दूसरा कौन सा है, प्लांट इकोलॉजी, ठीक है, याद रखिएगा एनिमल इकोलॉजी और प्लांट इकोलॉजी, ठीक है, दो तरीके से हम डिफाइन करते हैं इकोलॉजी को, कोई दिक्कत। देन उसके बाद क्या है, ये डिवीजन जो है बेस्ड होता है किस पे, कैटेगरी ऑफ ऑर्गेनिज्म स्टडी, जो कि हम डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी जो ऑर्गेनिज्म की स्टडी करते हैं उनके, उन पे बेस्ड होता है ये। मॉडर्न सिस्टम की बात करें इकोलॉजी का, तो डिवाइड किया जाता है दो टाइप में, एक्यूटोलॉजी और सिनेकोलॉजी, ठीक है। एक्यूट सिनेकोलॉजी तो मैंने बता दिया, ऊपर में ही बताया था आपको, जब क्या होता है ग्रुप ऑफ क्या होता है ऑर्गेनिज्म जब रिलेशनशिप रखते हैं अपने एनवायरनमेंट के साथ, वो आपका क्या कहलाता है सिनेकोलॉजी। एक्यूट इकोलॉजी क्या होता है, जब क्या होता है इंडिविजुअल, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म क्या होता है, रिलेशनशिप रखते हैं, relation with environment. I think शायद नीचे में डिस्कस किया भी गया है, मैं खामखा यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है, कोई बात नहीं। तो देखिए क्या है, तो ये दो बेसिस पे इन्होंने डिस्क्राइब करा एक्यूटोलॉजी एंड सिन इकोलॉजी के बारे में। देखिए क्या है, ये जो डिवीजन है, सब डिवीजन है, वो एक तरीके से बनाते हैं क्या, basis of study of individual organism in a group of organism. किस तरीके से हम क्या है, यहाँ पे लिखा भी पड़ा है, एक तरीके से हम इंडिविजुअल ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म या फिर इंडिविजुअल ऑफ ऑर्गेनिज्म के बारे में किस तरीके से हम डिस्कस करते हैं, स्टडी करते हैं, तो उसको बेसिकली इसमें बताया गया है। एक्यूटो इकोलॉजी के बारे में देखिए क्या लिखा है, study of individual species in their relation of to their environment, यानी उसके रिलेशन जो है एनवायरनमेंट के साथ किसी इंडिविजुअल का, एक पर्सन का। जैसे कि अगर मैं बोलूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, तो मेरा जो एनवायरनमेंट के साथ रिलेशनशिप है उसको हम किस में स्टडी करेंगे, एक्यूटोलॉजी में हम स्टडी करेंगे। देखिए क्या है, ये इंक्लूड क्या क्या करता है, तो इसमें स्टडी ऑफ जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, टैक्सोनॉमिकल पोजीशन हो गया, एंड मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक हो गया, रिप्रोडक्शन हो गया, लाइफ साइकिल हो गया, बिहेवियर हो गया ऑफ स्पीसीज, है ना, जिस बिहेव करती हैं अलग अलग स्पीसीज, है ना, with reference to ecological factor और एनवायरनमेंट, ठीक है, साथ में उसके रेफरेंस किसके, इकोलॉजिकल फैक्टर और उसके एनवायरनमेंट के रेफरेंस के साथ अगर हम बात करें तो देन ये क्या कहलाता है, इकोलॉजी, ये एक्यूटोलॉजी, ठीक है। याद रखिएगा ये सारे जो स्टडीज है इंक्लूड किए गए इनमें, इनको भी याद रखिएगा। सीन इकोलॉजी की बात करें, ये स्टडी जो है एक तरीके से पॉपुलेशन हो गया, कम्युनिटी हो गया, या ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म हो गया ना, तो यहाँ पे पॉपुलेशन और कम्युनिटी की बात की है, बिल्कुल एक एकदम करेक्ट एक तरीके से वर्ड यहाँ पे डाला डाला गया है, तो जो रिलेशनशिप है उसका एनवायरनमेंट के साथ वो क्या कहलाता है, सिन इकोलॉजी कहलाता है। It comprises community and ecosystem ecology. ये क्या है, ये क्या बताता है, कम्युनिटी और Ecosystem इकोलॉजी के बारे में बताता है। एंड कॉम्पोजिशन जो है उसके बिहेवियर ऑफ कम्युनिटीज हो गया and their relationship to the environment are studied. यानी इसमें हम क्या पढ़ते हैं, हम बिहेवियर ऑफ कम्युनिटीज यानी अलग-अलग जो कम्युनिटीज है, अलग-अलग ऑर्गेनिज्म एंड स्पीसीज की, वो किस तरीके से बिहेवियर करते हैं एंड then उसका जो रिलेशनशिप है उसके एनवायरनमेंट के साथ, उसको हम इसमें पढ़ने की कोशिश करते हैं। देन उसके बाद देखिए क्या है, इसको ब्रॉडली और क्लासीफाई किया गया है सिन इकोलॉजी को। तो देखिए क्या है, ये दो टाइप के, अ, दो type depending upon the study of habitat, ठीक है। स्टडी ऑफ जो हैबिटेट है, हैबिटेट के बिटवीन वो किस तरीके से वो रिलेटेड उसको क्या किया गया, अ, डिफ-, अ, डिपेंड करता है ना दो। तो देखिए क्या है आपका उसका हैबिटेट के और हैबिटेट पे जो डिपेंड करने वाले जो आपके क्लासीफाई किए गए हैं अलग-अलग इकोलॉजी, यहाँ पे एक्वेटिक इकोलॉजी के बारे में बात किया गया है। तो ये इकोलॉजी आपका क्या है, सिंपल आपका जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो फ्रेश वाटर, अ, वाटर या फिर आपका क्या है ये यूस्टराइन या फिर मरीन हैबिटेट में प्रेजेंट है, वो आपके एक्वेटिक इकोलॉजी होंगे, यानी जो वाटर में होते हैं। देन उसके बाद हम टेरेस्ट्रियल इकोलॉजी की बात करें तो ये आपके कौन से होंगे, सिंपली जो वो लिविंग ऑर्गेनिज्म होंगे जो कि आपके फॉरेस्ट हो गए, ग्रासलैंड हो गए या फिर क्रॉपलैंड या फिर डेजर्ट हैबिटेट्स में आपके मिलते हैं, वो सारे आपके क्या होंगे, टेरे-, टेरेस्ट्रियल इकोलॉजी में, अ, रहते हैं, ठीक है, बहुत ईजी है। देन उसके बाद कुछ सब डिवीजन किया गया इकोलॉजी के बारे में, यहाँ पे बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में लिखा गया है। देखिए क्या है, इसमें ऑर्गेनिज्म इकोलॉजी के बारे में बताया है। ऑर्गेनिज्म इकोलॉजी क्या कहता है, तो ये बेसिकली ये रिलेशनशिप बताता है किसका, लिविंग ऑर्गेनिज्म का, अ, या आपका एनिमल भी हो सकता है, प्लांट भी हो सकता है, ठीक है। उसके BIOTIC एंड abiotic फैक्टर पे, अ, जो उसके एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। BIOTIC अबायोटिक जान सकते हैं आप, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक जो भी फैक्टर हो गया उसमें, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक नहीं कहेंगे इसे। BIOTIC यानी आपका जो भी आपका जो नेचर में प्रेजेंट है, है ना, और जो लिविंग है, है ना, लिविंग है। चलो उसको मैं बाद में डिस्कस करूंगा, यहाँ पे हम पहले कंटिन्यू करते हैं। बिहेवियरल इकोलॉजी की बात करें, बिहेवियरल इकोलॉजी यानी बिहेवियर है लिविंग ऑर्गेनिज्म का relation to changing environmental condition, यानी जिस तरीके से एनवायरमेंटल कंडीशन बदलाव आता है, चेंजेस आता है, तो उस, उस अकॉर्डिंग क्या है लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या करता है, वो बिहेवियर जो शो करता है वो किसमें स्टडी करते हैं हम, बिहेवियर इकोलॉजी में स्टडी करते हैं। देन उसके बाद आता है आपका पॉपुलेशन इकोलॉजी। इसमें हम किसके बारे में स्टडी करते हैं, तो हम जो स्ट्रक्चर हो गए या डायनामिक्स हो गए किसके, पॉपुलेशन के, है ना, रिलेशन टू द एनवायरनमेंट, ठीक है, उसी के बारे में हम क्या करते हैं, वो पॉपुलेशन इकोलॉजी कहलाता है, ठीक है। आपका स्ट्रक्चरल और डायनामिक्स में आपका क्या क्या जाएगा, साइज हो गया, डेंसिटी हो गया, डिस्पर्जन हो गया, डेमोग्राफिक हो गया, इसको भी हम पढ़ेंगे बाद में, अ, किस तरीके से इन पॉपुलेशन में किस तरीके से चेंज में, अ, साइज में चेंज आ रहा है, डेंसिटी में चेंज आ रहा है, डेमोग्राफी में चेंज आ रहा है, तो वो जो रिलेशन हो गया उसके एनवायरनमेंट के साथ वो आपका पॉपुलेशन इकोलॉजी में पढ़ा जाता है। Variation in growth, uh, regulation of their population क्या है, आपको कई सारा वेरिएशन देखने को मिलेगा, है ना, uh, क्या है पॉपुलेशन को रेगुलेट करने के लिए, और रेगुलेशन ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है, ग्रोथ और रेगुलेशन में मिल जाएगा। तो ये डेमोनोलॉजी जो है ये क्या है, inappropriate here, this word is inappropriate here, dictionary will the remaining.
ब्लैक मैजिक <laughs> पता नहीं क्या क्या ये लिखा गया। तो ये सारी चीज़ें कंसीडर्ड की जाती हैं। ये एक्स्ट्रा यहाँ पे पता नहीं किताबों में किसने डाल दिया है। चलिए कोई नहीं। कम्युनिटी इकोलॉजी की बात करें तो ये क्या करता है डील? ये करता है structure and organisation of biological community. क्या है? स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन और जो बायो बायोलॉजिकल कम्युनिटीज का जो स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन है उसके पता है एनवायरमेंटल इंटरेक्शन के रिस्पेक्ट में वही आपका क्या कहलाता है? कम्युनिटी इकोलॉजी कहलाता है। फैक्टर जैसे आपके क्या क्या हो गया? स्ट्रक्चर हो गया कि भाई कम्युनिटी का स्ट्रक्चर कैसा है, बायोडाइवर्सिटी कैसी है, डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, एबंडेंस कितना है उसका स्पीसीज का, या इंटरेक्शन कैसा है, सच एज प्रिडेशन, हार्बी हर्बिवरी हो गया एंड कंपटीशन हो गया, पैरासिटिज्म हो गया, है ना, किस पे वो रिलाई करता है, म्यूचुअलिज्म हो गया, एक दूसरे पे सिम्बायोट्स की तरफ रहता है। तो ये सारे क्या है, कम्युनिटी इकोलॉजी में हम स्टडी करते हैं। Ecosystem इकोलॉजी की बात करें तो देखिए क्या होता है, Ecosystem क्या होता है, देखिए it is the study of living organism. Living organism कौन कौन से, animal, plants and micro organism. ये क्या हो, जब एक साथ रहते हो with the non living component, non living components, abiotic components, कौन सा आपका एनवायरमेंटल एनवायरमेंट हो गया, यानी abiotic components के साथ रहते हो, वाटर, एयर, सॉइल के साथ, वो आपका Ecosystem इकोलॉजी कहलाता है। The aspects such as nutrients, energy flow are considered. Nutrients, energy flow भी इसमें क्या है, कंसीडर किया जाता है। एंड टैक्सोनॉमिक इकोलॉजी की बात करें तो इसमें क्या है, स्टडी की जाती है डिफरेंट टैक्सोनॉमिक ग्रुप, जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म हो गया, उसके रिलेशनशिप एंड उसके क्या है, इंक्लूड माइक्रोबियल इकोलॉजी के बारे में, मैमेलियन इकोलॉजी हो गया, इंसेक्ट इकोलॉजी हो गया, ह्यूमन इकोलॉजी, मतलब एक छोटे छोटे लेवल पे। यहाँ पे फिजियोलॉजिकल इकोलॉजी हो गया, तो जस्ट इसमें भी ज़्यादा कुछ नहीं है, यहाँ पे फिजियोलॉजिकल जो प्रोसीजर होता है, फंक्शन होता है ना, जैसे कि न्यूट्रिशन हो गया, मेटाबॉलिज्म हो गया लिविंग ऑर्गेनिज्म में, है ना, वो किस तरीके से रिस्पॉन्स करता है इन सब चीज़ों के लिए एनवायरमेंटल फैक्टर्स पे, तो यही सारा आपका क्या है, फिजियोलॉजिकल इकोलॉजी में हम पढ़ते हैं, है ना। Various adaptation in organism under different ecological condition are study, ठीक है। जो भी आपको एडिट क्या है, एक तरीके से एडेप्टेशन मिलता है डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में, इकोलॉजिकल कंडीशन में, वो भी हम इसमें पढ़ते हैं। देन केमिकल इकोलॉजी क्या है ये, तो एडेप्टेशन ऑफ एनिमल या फिर इंसेक्ट हो गया, है ना, उसके क्या है respect to production of chemical substance, यानी जो वो केमिकल सब्सटेंस प्रोड्यूस करता है उसके आ, उसके साथ जो वो क्या कहते हैं एक तरीके से रिलेशनशिप होता है, आ, वो आपका क्या कहलाता है, केमिकल इकोलॉजी कहलाता है। फिर उसके बाद है आपका पैलियो इकोलॉजी, ये क्या है, ये आपका इसमें हम स्टडी करते हैं क्या organism their environment of the geological past, यानी जो भी आपका जियोलॉजिकल पास्ट रहा है उसके बारे में हम क्या है ऑर्गेनिज्म का उसके एनवायरमेंटल क्या कहते हैं एनवायरनमेंट से उस उसके हम स्टडी करते हैं। साइटो इकोलॉजी क्या होता है, जो सेल के अंदर जो इकोलॉजी होती है ना उसको हम साइटो इकोलॉजी कहते हैं, ठीक है। इसमें लिखा है cyto ecology detail of of the species in relation of environmental, एक तरीके से बिल्कुल हम एक सेलुलर लेवल पे पहुंच जाते हैं किसी भी स्पीसीज के, एंड एक तरीके से हम रिलेशन शिप पढ़ते हैं किसका, एनवायरमेंटल कंडीशन, उसका एनवायरमेंटल कंडीशन के साथ। Then production ecology, ecological energetic energy का कन्वर्जन हो रहा है, फ्लो हो रहा है, है ना, डिफरेंट ऑर्गेनिज्म द्वारा, उसको हम space, relation to space and time, है ना, स्पेस और टाइम में। एंड उसके बाद एथोलॉजी हो गया, इसमें क्या है, एनिमल बिहेवियर मैंने बताया भी था ये डिफरेंट एनवायरनमेंट्स में। Then system ecology, structure and function of an ecosystem using applied mathematics and study statistics, है ना। तो मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स का भी यूज करके हम इकोलॉजी का, हम सिस्टम इकोलॉजी कहते हैं, उस, उसकी स्टडी करते हैं, तो आपका सिस्टम इकोलॉजी कहलाता है। देन हैबिटेट इकोलॉजी की बात करें तो study of living organism different habitats, यानी डिफरेंट डिफरेंट हैबिटेट में रहने वाले जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, है ना। Based this is other branch of ecology of conservation ecology. और भी बहुत सारे आपको मिल जाएंगे इकोलॉजी के ब्रांच, जैसे कंजर्वेशन इकोलॉजी हो गया, प्रोडक्शन इकोलॉजी हो गया जो कि प्रोडक्शन से रिलेटेड बताता है, स्पेस इकोलॉजी हो गया जो कि आपके स्पेस से रिलेटेड हो गया, रेडिएशन इकोलॉजी यानी रेडिएशन से रिलेटेड बताता है, ठीक है। तो कई सारी क्या है रिकॉग्नाइज की गई हैं इकोलॉजी। देन इकोलॉजी किसी भी इकोलॉजिकल सिस्टम में various level of biological organisation मिल जाएगा, यानी हायरार्की। हायरार्की क्या होता है, लेवल होता है एक तरीके से, अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग ऑर्गेनिज्म का ऑर्गेनाइजेशन आपको मिलेगा, ठीक है। जैसे कि हम बायोलॉजी में पढ़ते भी हैं, किंगडम फाइलम क्लास ऑर्डर पढ़ते हैं ना, किंगडम हो गया, फाइलम हो गया, क्लास हो गया, फैमिली हो गया, जीनस हो गया एंड स्पीसीज हो गया। क्या है ये? ये डिफरेंट डिफरेंट लेवल है, डिफरेंट डिफरेंट लेवल में हम ऑर्गेनिज्म को डिफाइन करते हैं। तो इसी प्रकार से बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन में भी उसकी हायरार्की होती है, ठीक है। ये रेंज कहाँ से जाता है, तो फ्रॉम इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म से टू द बायोस्फीयर, मतलब जो आपका क्या है, ये जो रेंज कहाँ से होता है, अ, आपका मतलब ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म से लेके आपका इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म तक आपको बायोस्फीयर में मिल जाएगा, ठीक है। वेरियस यूनिट इंक्लूड किया जाता है इस हायरार्की में, आपका ऑर्गेनिज्म हो गया, पॉपुलेशन हो गया, कम्युनिटीज हो गया, Ecosystem हो गया, बायोम हो गया, इस सभी चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है। हायरार्की जो है एक सिस्टम होता है जिसमें हम क्या करते हैं, ग्रुप करते हैं ऑर्गेनिज्म को एट द डिफरेंट लेवल. समझ में आ गई बात आपको? यहाँ पे मैंने एग्जांपल के थ्रू बताया भी था। देन उसके बाद लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है कनेक्टेड होता है अपने इकोलॉजिकल ग्रुपिंग, जिसको हम इकोलॉजिकल हायरार्की भी कहते हैं। यहाँ पे देखिए पांच छह पॉइंट्स लिखे हैं, बिल्कुल आप इन्हें एकदम अच्छे से पढ़ लीजिए और चाहे तो याद भी कर लीजिए। अगर आ गया बायोलॉजिकल हायरार्की आपको एक्सप्लेन करने, जो कि क्या है लेवल ऑफ कनेक्ट क्या करता है, ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन को कनेक्ट करता है इसके इकोलॉजिकल ग्रुपिंग से, ठीक है। अगर आप आ गया तो आपको ये सभी चीजें आनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, एक इंडिविजुअल की बात करें, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म की, जो क्या है बेसिक और डिस्टिंक्ट यूनिट है इकोलॉजिकल हायरार्की का, ठीक है। इंडिविजुअल कैरी करता है out of all organism and exchanges of material to the surrounding. क्या है, अपने सराउंडिंग से क्या कर रहा है, एक्सचेंजेस ऑफ मेटल कर रहा है, लाइफ प्रोसेसेस को एक तरीके से करने के लिए, परफॉर्म करने के लिए एक्सचेंजेस ऑफ मेटल कर रहा है अपने सराउंडिंग के साथ, ठीक है। अगर मान लो कि हमें एक चूल्हा जलाने के लिए लकड़ी चाहिए तो हम किससे लेंगे, अपने एनवायरनमेंट से लेंगे। खाना खाने का रोटी चाहिए हम किससे लेंगे, एनवायरनमेंट से लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक तरह प्रोसेस चल रहा है। एक पॉपुलेशन है जो कि क्या कहलाता है, group of individual the same species living together is a common area is called particular time. Population किसे कहते हैं? पॉपुलेशन इसे कहते हैं अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल जो है, जो कि एक सेम स्पीसीज का हो और एक लिविंग मतलब एक साथ रह रहे हो कॉमन एरिया में और किसी एक पर्टिकुलर टाइम पे, वो आपका क्या कहलाएगा? पॉपुलेशन कहलाएगा। यहाँ कम्युनिटीज का भी देख लीजिए आप, कम्युनिटीज का डेफिनेशन आ जाएगा, वन वर्ड में आ जाएगा, वन वर्ड में नहीं, मतलब इसको डिफाइन करिए, शॉर्टली डिफाइन करिए तो आपको कुछ इस तरीके से डिफाइन करना पड़ेगा। इसमें लिखा है कि कम्युनिटी जो है असेंबल होता है, assembly of population of different organism in a particular environment, यानी जो आपके डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल का पॉपुलेशन जो है आपका डिफरेंट डिफरेंट पॉपुलेशन मिलके एक कम्युनिटी को जन्म देता है। ठीक है, याद आ, समझ में आ रहा है आपको? जैसे कि अगर हम रिलीजन बेसिस पे माने तो रिलीजन बेसिस पे आपको क्या मिलेगा? हिंदू मिलेगा, मुस्लिम मिलेगा, है ना, मुस्लिम कम्युनिटी ये क्या कहते हैं पॉपुलेशन मिलेगा, सिख पॉपुलेशन मिलेगा, हाँ, फिर आपका जैन पॉपुलेशन मिलेगा। ये सारे मिलके क्या बनाएँगे? वैसे तो ये सारे क्या है, पॉपुलेशन है, ये अलग-अलग पॉपुलेशन है, और ये सारे पॉपुलेशन मिलके क्या बनाएँगे? ये जस्ट ये फॉर्मेशन करेंगे कम्युनिटीज का। क्या करेंगे? कम्युनिटीज का फॉर्मेशन करेंगे। ठीक है, वैसे भी आ, वैसे ही आप इसमें देखें तो बहुत सारे इसमें अगर हिंदू में आप कम्युनिटीज का फॉर्मेशन करें तो अलग-अलग कास्ट पॉपुलेशन हो सकते हैं, और सारे कास्ट पॉपुलेशन मिलके एक हिंदू कम्युनिटी का फॉर्मेशन करते हैं। तो कुछ इसी तरीके से हम एनवायरनमेंट में भी इस तरीके से असेंबल करते हैं डिफरेंट डिफरेंट पॉपुलेशन को एंड देन कम्युनिटीज का फॉर्मेशन करते हैं। देन इकोलॉजी की, Ecosystem की बात करें, ये क्या है? एसोसिएशन है किसका? लिविंग का नॉन लिविंग कंपोनेंट के साथ, है ना, जो कि present in a particular environment, किसी पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में, किसी पर्टिकुलर एरिया में अगर प्रेजेंट है तो वो आपका क्या कहलाता है? Ecosystem कहलाता है। अब बायोम समझ लीजिए, बायोम होता क्या है? तो बायोम जो है आपका ग्रुप ऑफ टेरेस्टेरियल Ecosystem होता है, यानी जो टेरेस्टेरियल Ecosystem में जो आपका जो ग्रुप है अलग-अलग टेरेस्टेरियल Ecosystem जो है, है ना, प्रेजेंट एट द रीजनल और सब कॉन्टिनेंटल लेवल, जो कि आपका क्या है, रीजनल भी हो सकता है और सब कॉन्टिनेंटल लेवल भी हो सकता है। ठीक है, तो वो आपका क्या कहलाता है? बायोम। ठीक है, उसमें जो भी आपके Ecosystem पाए जाते हैं, टेरेस्टेरियल Ecosystem, टेरेस्टेरियल याद रखिए, टेरेस्टेरियल होने चाहिए, ऐसा नहीं एक्वेटिक को आप घुसे घुसेड़ दो इसमें, टेरेस्टेरियल को ही रखना है आपने। देन उसके बाद क्या है, यहाँ पे छठा पॉइंट जो लिखा है ये बता रहा है the biosphere is the part of the earth where life is present. ठीक है, बायोस्फीयर वैसा होता है जहाँ पे आपका क्या है, लाइफ प्रेजेंट होता है, जो कि आपका कौन कौन सा हो गया, एटमॉस्फेयर यानी जहाँ पे एयर हो, लिथोस्फीयर जहाँ लैंड हो, रॉक हो, एंड हाइड्रोस्फीयर यानी वाटर जहाँ पे प्रेजेंट हो। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्लोबल इकोलॉजी, बहुत सारी इकोलॉजी के बारे में डिस्क्राइब किया है। ग्लोबल इकोलॉजी यानी पूरा जो ग्लोब है, ग्लोब का एनवायरनमेंट के साथ रिलेशनशिप आपका ग्लोबल इकोलॉजी कहलाया जाएगा। Ecosystem इकोलॉजी मैंने बता दिया है। Ecosystem इकोलॉजी में आपका प्रोडक्शन इकोलॉजी या इकोलॉजिकल एनर्जेटिक्स सब आ जाएगा। कम्युनिटी इकोलॉजी में आपका टैक्सोनॉमिक इकोलॉजी या फिर हैबिटेट इकोलॉजी में, यानी डिफरेंट डिफरेंट हैबिटेट पे जो सर्वाइव करते हैं, टैक्सोनॉमिक अलग अलग जो नेमिंग वाले जो एक किसी एनवायरनमेंट में रहते हैं। देन उसके बाद पॉपुलेशन इकोलॉजी है, स्पीसीज इकोलॉजी है, जिनके बारे में हमने सब चीज़ों को अच्छे से स्टडी कर लिया। तो कुछ इस तरीके से हम क्या करते हैं, वेरियस लेवल पे हम इकोलॉजी को डिफाइन करते हैं। यहाँ पे हायरार्की भी लिखा हुआ है इकोलॉजी का। देखिए यहाँ पे आ, ये आप ध्यान में रखिएगा इनको, अगर आपका आगे हायरार्की ऑफ इकोलॉजी लिखना तो आप यहाँ पे आप क्या है इंडिविजुअल से स्टार्ट करेंगे, species, population, community, ecosystem and biosphere आप लिखेंगे। यानी एक इंडिविजुअल आपका क्या है, आपका एक्यूटो, एक्यूटो हाँ नहीं हाँ एक्यूटो, एक्यूटोलॉजिकल आता है ना, एंड आपका क्या है कई सारे इंडिविजुअल मिलके, अ, मतलब कई सारे आपके क्या है इंडिविजुअल में आपको क्या कई सारे स्पीसीज के मिल जाएंगे। देन कई सारे स्पीसीज क्या है आपके पॉपुलेशन का फॉर्मेशन करते हैं, कई सारा पॉपुलेशन आपका कम्युनिटीज का फॉर्मेशन करता है, और कई सारी कम्युनिटीज मिलके एक Ecosystem का निर्माण करती है। और एक Ecosystem में आ, आपके कई सारे Ecosystem मिलकर बायोम बनाते हैं, और कई सारे बायोम मिलकर एक बायोस्फीयर बनाते हैं जिसपे लाइफ एग्जिस्ट करती है, लाइफ यहाँ पे लाइफ, क्या कहते हैं लाइफ साइकिल परफॉर्म होता है। ठीक है, समझ में आ गया बात आपको, कुछ इस तरीके से हायरार्की लिख सकते हैं। सीन इकोलॉजी, एक्यूट इकोलॉजी मैंने बता दिया। सीन इकोलॉजी क्या होता है, सीन इकोलॉजी होता है जब आपके क्या होते हैं कम्युनिटी हो गया या पॉपुलेशन हो गया, किसी आ, उसका रिलेशनशिप बनता है एनवायरनमेंट के साथ, तो आपका सीन इकोलॉजी हो गया। एक्यूटो इकोलॉजी आपका क्या हो गया, आप किसी इंडिविजुअल का उसके एनवायरनमेंट के साथ जो रिलेशनशिप है वो आपका एक्यूटो इकोलॉजी हो गया। तो मेजर डिफरेंस लिखना है यहाँ पे, एक्वेटिक में जो एक्वेटिक मतलब आ, क्या कहते हैं वाटर में रहने वाले, टेरेस्ट्रियल यानी टेरिटरी में रहने वाले, लैंड में रहने वाले इकोलॉजिकल को इसमें डिफरेंशिएट करना है। और कम्युनिटी और Ecosystem को भी यहाँ पे डिफरेंस करना है। Community just a group of population, ecosystem, ecosystem बड़ा होता है या कम्युनिटी बड़ी होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कम, कम्युनिटी छोटा होता है, Ecosystem बड़ा होता है, क्योंकि कई सारी कम्युनिटीज मिलके Ecosystem का फॉर्मेशन करती है। देन देखिए relationship of biology with other disciplinary biology से हम एक बार रिलेट करते हैं। जैसे कि आपका सभी को मालूम है इकोलॉजी क्या है, एक इंटीग्रेटेड साइंस है, है ना। इसमें इंटरेक्शन देखते हैं taking place with an ecological complex and involves a various kind of physical हो गया, केमिकल हो गया, बायोलॉजिकल प्रोसेस हो गया। इनमें हम क्या है एक इकोलॉजिकल सिस्टम देखते हैं जिसमें कॉम्प्लेक्स, कई सारी कॉम्प्लेक्सिटीज इन्वॉल्व है इनमें। बात करें डिपेंडेंस की, तो इकोलॉजी जो है वो कई सारे ब्रांचेस पे डिपेंडेंट है, जैसे कि इंटरडिसिप्लिनरी, जो कि एक तरीके से बनाती है इंटरडिसिप्लिनरी साइंसेज का फॉर्मेशन करती है। इंटरडिसिप्लिनरी साइंसेस क्या क्या है, तो ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है आपके प्लांट हो गए, एनिमल हो गए, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए, या इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो गए इकोलॉजिकल स्टडी के, है ना, वो सभी आ जाते हैं इसमें। देन बात करें survival, distribution and abundance of these organism क्या है, इन्फ्लुएंस होते हैं चेंजेस इन फिजिकल फैक्टर, यानी अगर फिजिकल फैक्टर में चेंजेस आएंगे तो क्या होगा, एक तरह से ऑर्गेनिज्म जो है उससे इन्फ्लुएंस्ड होगा, इन्फ्लुएंस्ड यानी उन पर प्रभाव पड़ेगा। जैसे कि आपका टेम्परेचर हो गया, टेम्परेचर राइज अप होता है तो क्या होता है देखते ही हो आप, है ना। लाइट अगर कम हो या ज़्यादा हो तो भी क्या है फोटोसिंथेसिस में कमी हो सकती है। देन उसके बाद क्या है रेनफॉल ज़्यादा कम हो तो भी हमारे क्या है एक तरह से प्रभाव पड़ सकता है। अल्टीट्यूड पे जाइए, हाईली अल्टीट्यूड ऊंचाइयों पे जाइए, ऊंचाइयों पे जाइए तो वहाँ पे आपको क्या है लेस डेंसिटी में आपको वहाँ पे लोग मिलेंगे, यानी वहाँ पे जो डेंसिटी होती है पीपल का पॉपुलेशन की वो काफ़ी कम होती है। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा ही आपका क्या है, एक तरीके से हार्श कंडीशन होता है ना, वहाँ पे सर्वाइव करना मुश्किल होता है। तो यही चीज़ें बत, बताई गई यहाँ पे, जो सर्वाइवल डिस्ट्रीब्यूशन या फिर एबंडेंस है वो किन के द्वारा इन्फ्लुएंस होती है, चेंजेज इन फिजिकल फैक्टर। जैसे जैसे हम फिजिकल फैक्टर को बदलते हैं वैसे वैसे वहाँ पे क्या है, जो ऑर्गेनिज्म है वो इन, उनका इन्फ्लुएंस बदलता जाता है। बात करें ब्रांचेज ऑफ साइंस की, जैसे कि जियोलॉजी, हाइड्रोलॉजी हो गया। जियोलॉजी यानी जो क्या है, हम जियो का मतलब होता है लैंड और लॉजी मतलब स्टडी, यानी जब हम लैंड के बारे में स्टडी करते हैं वो आपका जियोलॉजी कहलाता है। हाइड्रोलॉजी यानी हाइड्रो का मतलब वाटर और लॉजी का मीन स्टडी, तो यानी जब हम हाइड्रो की स्टडी, वाटर की स्टडी करते हैं वो हाइड्रोलॉजी में आता है। मेट्रोलॉजी जस्ट मेट्रो ये क्या कहते हैं, रिलेट करता है आ, क्या कहते हैं आपका टेम्परेचर से, है ना, मौसम से, मौसम से, मौसम एंड लॉजी स्टडी, यानी जब हम मौसम से रिलेटेड हम क्या है स्टडी करते हैं वो मेट्रोलॉजी के थ्रू करते हैं, जो कि इन्फ्लुएंस करता है सर्वाइवल और distribution of biotic communities to greater extent, ठीक है, ग्रेटर रीजन में किस तरीके से वहाँ पे उसकी जियोलॉजी कैसी है, उसकी हाइड्रोलॉजी कैसी है, वहाँ पे मौसम तापमान कैसा है, ये सभी चीज़ें डिपेंड करती है वहाँ पे सर्वाइवल कंडीशन या फिर distribution of biotic communities. Biotic यानी जो भी लिविंग कम्युनिटीज है उनका वहाँ पे प्रेजेंस हो सकता है नहीं हो सकता है, वो सभी चीज़ें इन पे डिपेंड करती है। देन उसके बाद हम ब्रांचेज ऑफ बायोलॉजी की बात करें, जैसे जूलॉजी, botany, माइक्रोबायोलॉजी, ये सभी इंटीग्रेट होके एक इकोलॉजी का फॉर्मेशन करती हैं, है ना। अगर हम सभी को इंटीग्रेट कर दे तो क्या बन जाएगा, इकोलॉजी बन जाएगा। स्ट्रक्चरल बायोकेमिकल प्रोसेसेस की बात करें जो कि इन्वॉल्व होता है एडेप्टेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म में, changing environmental condition can be study. हम क्या है एनवायरमेंटल में जो चेंजेस आ रहे हैं उसके बारे में भी हम स्टडी करते हैं। इंटरेक्शन जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, है ना, वो भी हम पढ़ते हैं वेरियस एस्पेक्ट में, जैसे कि मॉर्फोलॉजी हो गया, फिजियोलॉजी हो गया, genetics, taxonomy, molecular biology, developmental biology and ornithology, ornithology and bacteriology या फिर एंटोमोलॉजी, ये बहुत सारे साइंसेस के बारे में लिखा पड़ा है। तो इन सबको अगर हम एक तरीके से, ये सब डिवीजन हुआ ना जस्ट किसका, आपके इकोलॉजी का, ये क्या है, सब डिवीजन है इकोलॉजी के सब डिवीजन से। तो देन ये कुछ इस तरीके से आपका इकोलॉजी का फॉर्मेशन कर सकते हैं। द रिलेशनशिप जो है इकोलॉजी का अदर डिविजन्स के साथ, अदर डिवीजन ऑफ साइंसेस के साथ, वो क्या है, रिप्रेजेंट किया जाता है मॉडल ऑफ केक। यहाँ पे अभी फिगर में दिखाऊंगा आपको, केक मॉडल दिखाऊंगा, क्या पता केक मॉडल आ जाए बनाना, है ना, मे भी चांसेस कम है बट आपको ध्यान रखना है इन चीज़ों को, बहुत ईजी है, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। वेरियस लेयर को रिप्रेजेंट करा है बेसिक ऑफ डिवीजन ऑफ, जैसे कि biology, taxonomy, genetics, molecular biology, और जो स्लाइसेज हैं स्पीसीज के, स्पीसीज के, तो वो आपके क्या है रिप्रेजेंट करते हैं हाई डिवीजन ऑफ बायोलॉजी, जैसे botany, zoology, microbiology. Thinner slices को रिप्रेजेंट किया गया है phycology, ornithology and dealing with species organism, ठीक है, स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म। ईच ऑर्गेनिज्म को जो स्टडी किया जाता है वेरियस एस्पेक्ट में, जैसे कि मॉर्फोलॉजी के अकॉर्डिंग, उसके जेनेटिक्स के अकॉर्डिंग, एवोल्यूशन के अकॉर्डिंग, फिजियोलॉजी के अकॉर्डिंग, या फिर डेवलपमेंटल बायोलॉजी के अकॉर्डिंग, या फिर मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को हम ध्यान में रख के क्या है, हम चीज़ों को स्टडी करते हैं। तो आप इंटर रिलेशनशिप डिफाइन कर सकते हैं इस तरीके से, ये वाला जो चार्ट है ये बना के, है ना, कि किस तरीके से साइंस, बायोलॉजी साइंस है, डिसिप्लिन है, उसको हम क्या करते हैं एक तरीके से रिलेट करते हैं डिफरेंट डिफरेंट इको मतलब इकोलॉजी के साथ रिलेट करते हैं, या मैं बोलूँ इकोलॉजी को डिफरेंट डिफरेंट साइंस के साथ रिलेट करते हैं बायोलॉजी के। तो यहाँ पे देख सकते हैं physiology, anatomy, taxonomy, developmental biology, hydrology, microbiology, atmospheric sciences, geology, biochemistry, genetics, ये सभी क्या है रिलेट करते हैं इकोलॉजी को, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे आपका केक आ गया है, अब इसको हम कट करते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा सब डिवीजन लेयर जो है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे साइड वाले जो लेयर्स है इसको जेनेटिक्स, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, इकोलॉजी के, और यहाँ पे अदर्स में डिफाइन किया गया। अदर्स में आपके क्या क्या डाल दिए गए यहाँ पे नीचे वाले लेयर में, तो यहाँ पे एंटोमोलॉजी हो गया, ऑर्थोमोलॉजी हो गया, बैक्टीरियोलॉजी, botany, zoology हो गया, और अदर्स भी आपको कुछ परसेंटेज में डाल दिए गए। तो कुछ टैक्सोनॉमिक डिवीजन जो है, स्लाइसेस डिवाइड, जो स्लाइसेस है वो बता रही हैं, और हॉरिजॉन्टल लेयर आपके बेसिक डिवीजन, बेसिक लेयर है, बेसिक डिवीजन के बारे में बता रहे हैं। तो आप समझ गए होंगे। यहाँ पे बेसिक ऑफ इकोलॉजी की बात करें तो जो आपका एनवायरनमेंट है, एनवायरनमेंट क्या, तो ई जो आपके प्रत्येक जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो डिपेंड करते हैं अपने सराउंडिंग पे सर्वाइव करने के लिए, है ना, अपने फूड के लिए, वाटर के लिए, शेल्टर के लिए, ऑक्सीजन के लिए, और भी जो भी नेसेसिटीज़ है उनके पे उनको वो क्या है सीधा एनवायरनमेंट पे डिपेंड करते हैं। देन सराउंडिंग की बात करें, एयर, वाटर, लैंड, वेजिटेशन, जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म को, लिविंग ऑर्गेनिज्म को इन्फ्लुएंस करने के लिए, है ना, एनवायरनमेंट में रहने के लिए, ठीक है। अगर मेरे पास ये सारी चीज़ें मौजूद होगी तभी मैं यहाँ पे सर्वाइव कर पाऊंगा। अब मैं चला जाऊँ थार रेगिस्तान या फिर सहारा, मेरे को ये सारी चीज़ें नहीं मिलेगी, है लैंड मिल जाएगा लेकिन यहाँ पे एयर नहीं मिलेगा, वाटर नहीं मिलेगा, वेजिटेशन नहीं मिलेगा, मैं सर्वाइव कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा ना। सिंपली यही चीज़ बताने की कोशिश की गई है यहाँ पे। एनवायरनमेंट को ब्रॉडली क्लासिफाइड किया गया है टू टाइप्स ऑफ, जैसे कि नेचुरल हो गया और मैनमेड हो गया। देखिए नेचुरल और मैनमेड में आपका क्या क्या हो गया, नेचुरली आपका माउंटेन लेक्स हो गया। मैनमेड क्या है, हम जैसे कि कल्टीवेट करते हैं लैंड को, सिटीज बनाते हैं, टाउनशिप करते हैं, ये सारे क्या है मैन के द्वारा क्रिएटेड किए जाते हैं। नेचुरल कंडीशन, एक तरीके से नेचुरल कंडीशन से उसे हट के एक हम मैनमेड एक अपीयरेंस देने की कोशिश करते हैं। देन उसके बाद कंपोनेंट ऑफ एनवायरनमेंट की बात करें तो यहाँ पे एनवायरनमेंट जो है कंसिस्ट करता है दो तरह के एनवायरनमेंट को, नॉन लिविंग यानी जो कि BIOTIC हो गए, नॉन लिविंग यानी abiotic हो गए, समझ गए आप। देन उसके बाद देखिए गया BIOTIC कंपोनेंट्स में आपके क्या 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 आ गए, जितने भी लिविंग कंपोनेंट है, है ना, जिन्हें हम BIOTIC कहते हैं, एज अ BIOTIC कंपोनेंट्स की तरह हम उसे ट्रीट करते हैं। देन उसके बाद देखिए जिसमें आपके प्लांट आ गए, एनिमल आ गए, माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ गए, सारे आपके BIOTIC हो गए। abiotic में आपके simply non living abiotic components होंगे, जिसमें वाटर, एयर, सॉइल एंड जो भी आपके फिजिकल फैक्टर हो गए, लाइट और टेम्परेचर भी, वो भी आपके abiotic component का ही पार्ट है। देन उसके बाद हम एक्सटर्नल एंड इंटरनल एनवायरनमेंट की बात करेंगे। देखिए क्या है, ऑर्गेनिज्म जो है पोजेस करते हैं इंटरनल एनवायरनमेंट को। जैसे कि यहाँ पे देखिए सेल है, ये सेल क्या है, just a internal environment for any one, है ना। ये सेल क्या है, सेल मान लीजिए कि मेरा सेल है, है ना, मेरा सेल है, टिश्यू है, तो मेरे लिए क्या है ये, ये जस्ट इंटरनल एनवायरनमेंट है। और ये क्या कर रहा है, इंटरनल एनवायरनमेंट क्या कर रहा है, ये इसकी जो वॉल है या मैं बोलूँ सेल, क्या कहते हैं, वॉल नहीं कहूँगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसका मेम्ब्रेन वो क्या कर रहा है, मुझे फिजिकली एनवायरनमेंट से डिसइंटीग्रेट कर रहा है, अलग कर रहा है एक तरीके से, है ना। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में। तो यानी अगर हम इंटरनल एनवायरनमेंट की बात करें तो जो सेल के अंदर की एनवायरनमेंट है वो उसे हम इंटरनल एनवायरनमेंट कहेंगे, और जो सेल के बाहर की जो एनवायरनमेंट है उसको हम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी वही चीज़ बताया, external environment and internal environment को यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया। तो समझ गए होंगे आप। जो बॉडी सरफेस है वो एक्ट करता है exchange of barrier between the external and internal environment. Body surface क्या करता है, एक्ट एज अ बैरियर करता है, बैरियर है ना, किसके बिटवीन, दीवार कहते हैं ना बैरियर, है। तो ये आपके क्या है, बॉडी वॉल एंड क्या है आपका जो एनवायरमेंटल जो है कंडीशन, उससे क्या करता है आपको एक तरीके से अलग करता है, है ना। देन उसके बाद सिंगल ऑर्गेनिज्म जो है जो कि एक्सचेंज करता है material is carried out by the directal with extend external environment, ठीक है। देन उसके बाद आपका क्या है, internal environment is relatively more stable as compare to external environment, ठीक है। आप देखते ही हो कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आपको काफ़ी सारे चेंजेस टाइम टू टाइम देखने को मिलते हैं, लेकिन इंटरनल एनवायरनमेंट जैसे कि आपका सेल है, जस्ट ये स्टेबलाइज होता है काफ़ी, मतलब इनके द्वारा ये क्या कहते हैं एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की तरह उथल पुथल नहीं मचा रहता है इनमें, है ना, काफ़ी ज़्यादा स्टेबल आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे डिस्क्राइब करना है वेरियस कंपोनेंट ऑफ एनवायरनमेंट को, ठीक है। तो कौन कौन से आपके कंपोनेंट, तो आपके जो भी अबायोटिक BIOTIC जो आपके टू कंपोनेंट्स है उसको डिस्क्राइब करना है। ये साथ साथ लिखेंगे भी आप, और साथ में ये BIOTIC कंपोनेंट है इसको पूरा एकदम आंसर के रूप में इसको डिस्क्राइब करेंगे। यहाँ पे abiotic component है, इसको भी आप डिस्क्राइब करेंगे। क्या है ये abiotic component? तो जो भी नॉन लिविंग फैक्टर है जिसे हम क्या कहते हैं BIOTIC कंपोनेंट कहते हैं, जैसे कि water, air, soil, land. Physical factor जैसे कि आपका लाइट एंड टेम्परेचर, सभी क्या है abiotic component है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, डिस्क्राइब करना है। देन उसके बाद हम बायोस्फीयर पे आ जाते हैं। बायोस्फीयर यानी जैव मंडल, ठीक है, हिंदी में से हम जैव मंडल कहते हैं। तो देखिए क्या है, ये पर्टिकुलर जोन कहें, लेयर कहें, एरिया कहें, जो भी कहें अर्थ का, जहाँ पे क्या है लाइफ एग्जिस्ट करता है, है ना। इसे इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, बायोस्फीयर कहते हैं, या फिर इकोस्फीयर भी हम कह देते हैं। क्या कहते हैं, इकोस्फीयर भी हम कह देते हैं। हम बात करें ग्लोबल इकोलॉजिकल सिस्टम की, जो कि कंपोज होता है किसके द्वारा पूरा कंपोज होता है, ये ये बना होता है ऑल लिविंग बींग्स और एलिमेंट्स ऑफ लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर क्या होता है, तो जो भी आपके रॉकी एलिमेंट्स, मेटल, पहाड़, मिट्टी, ये सारे आपके किस पे एग्जिस्ट होते करते हैं, लिथोस्फीयर पे एग्जिस्ट करते हैं। देन हाइड्रोस्फीयर की बात करें, जितने भी आपके नदी, झरने, तालाब, आइस, ये सारे आपके हाइड्रोस्फीयर से रिलेट करते हैं। देन एटमॉस्फेयर की बात करें, एयर हो गया, यानी जो वेरियस टाइप के जो आपके गैसेस जो आपके एनवायरनमेंट में मौजूद है वो जस्ट आपको एटमॉस्फेयर के बारे में बताते हैं, है ना। इसमें लिखा है क्लोज्ड सेल्फ रेगुलेटिंग सिस्टम। ये क्या होता है, क्लोज्ड सेल्फ और खुद को रेगुलेट भी करते रहते हैं ये सिस्टम।
बात करें हम जो सम ऑफ ऑल Ecosystem है, यानी ये जितने भी Ecosystem है, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर, इन सबको अगर हम ऐड कर दे तो वो जस्ट वो क्या बना सकते हैं, Ecosystem बना सकते हैं। और यही Ecosystem आपका क्या है, the biosphere is suppose to have evolve with a process of biogenesis, यानी जो बायोस्फीयर जो इवॉल्व हुआ है, बना है, उसमें जो आपको इतने चेंजेस आज के समय में मिलते हैं, इसमें लिविंग मैटर क्रिएट हुए, है ना, यानी बायोजेनेसिस किसे कहते हैं, यानी life created from living matter. Living matter से जब लाइफ क्रिएट होता है उसे हम बायोजेनेसिस कहते हैं। तो 3.5 बिलियन ईयर एगो पहले ही हो चुका था। बात करें बायोस्फीयर जो एक्सटेंड है, फैला हुआ है, वो आपको 11,000 मीटर से लेके सी लेवल 15,000 मीटर तक आपको ऊपर तक मिल जाएगा, ठीक है। ये जो कॉन्सेप्ट है बायोस्फीयर का, वो सबसे पहले ये एक इंग्लिश जियोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था एडवर्ड सुएस नाम था, और एक रशियन फिजिस्ट थे व्लादिमीर वर्नाडस्की जो थे, ये 1863, 1970, 1945 के बिटवीन इन्होंने ये चीज़ बताई थी। हाइड्रोस्फीयर वाटर यानी क्या है, 70% जो है हमारे अर्थ का वो क्या है, वाटर कंसिस्ट करता है, है ना। अब बाकी आपका 30% जो है आपका लैंड है, यानी जो आपका जो ज़्यादातर जो सरफेस एरिया वो क्या है, अर्थ का पानी से घिरा हुआ है। बात करें रिसोर्सेज की तो ओशन हो गया, सी हो गया, रिवर हो गया, लेक हो गया, स्ट्रीम हो गया, पॉन्ड हो गया, ग्लेशियर हो गया, या फिर पोलर आइस कैप्स हो गए, है ना। पोलर आइस कैप्स जैसे कि आपके पहाड़ होते हैं, पहाड़ के ऊपर ये इस तरीके से ग्लेशियर्स जमे होते हैं, तो ये सारे क्या कहलाते हैं, आइस कैप्स कहलाते हैं। और ग्राउंड वाटर भी भूल मत जाना, ग्राउंड वाटर को पानी, जमीन के नीचे भी हमारे क्या होते हैं, पानी होते हैं। तो ये इन सभी को मिला दे तो ये हमारा एक तरीके से हाइड्रोस्फीयर का फॉर्मेशन करता है। हम बात करें 97% जो वाटर है हमारे अर्थ पे वो क्या है, ओशन या फिर सीज के फॉर्म में उपलब्ध है। 2% जो वाटर है वो आइस कैप यानी जो ग्ले ग्लेशियर्स हो गए या आइस के फॉर्म में, है ना, इस तरीके से वो है। बाकी 1% जो बचा है वो आपका फ्रेश वाटर है, जो कि आपके रिवर वगैरह में, पॉन्ड वगैरह में प्रेजेंट होता है, फ्रेश वाटर, बहता हुआ पानी, है ना। देन उसके बाद देखिए लिथोस्फीयर की बात करें, ग्राउंड वाटर भी आप ले सकते हो। लिथोस्फीयर यानी जो सॉलिड कंपोनेंट है, हार्ड सरफेस है, क्रस्ट, जैसे कि अगर मैं ये अर्थ बनाऊँ, ये गोला है और गोले को हम ये 3 लेयर में बांटते हैं। जो सबसे आपका आउटर लेयर होगा वो आपका क्या कहलाएगा, वो आपका क्रस्ट कहलाएगा, क्रस्ट कहलाएगा। जो मिडिल वाला जो लेयर होगा आपका वो आपका क्या कहलाएगा, वो सिंपली आपका मेंटल कहलाएगा। मेंटल मतलब पागल वाला नहीं, मेंटल मतलब ये यहाँ पे कई सारे कोर एलिमेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं। एंड देन उसके बाद क्रस्ट हो गया, क्रस्ट हो गया, इसमें कई फेरस एलिमेंट्स मौजूद होते हैं। तो देखिए क्या है, क्रस्ट जो सरफेस है इसमें आपको क्या है, आ, इन 3 लेयर में आपका जो क्रस्ट है, अपर मोस्ट लेयर है, ये कंसिस्ट करता है रॉक हो गया, मिनरल हो गया, या फिर ऑर्गेनिक मैटर हो गया जैसे कि सॉइल वगैरह, ये सारा आपको कहाँ मिलेगा, क्रस्ट में मिलेगा। मेंटल जो हो गया और कोर हो गया, ये क्या है, इनर कोर कहलाता है, ये इनर कोर कहलाएगा, है ना, क्रस्ट में। तो ये आपके लिथोस्फीयर के पार्ट हो गए। देन एटमॉस्फेयर की बात करें एयर, जिसमें आपको कॉम्प्लेक्स मिक्सचर ऑफ गैसेस मिल जाएगा, जैसे कि आपका वाटर वेपर हो गया, पर्टिकुलेट मैटर हो गया, या फिर लेयर सस्टेन हो गया, sorry layer sustain the life on the earth is providing gases such as oxygen, carbon dioxide is essential photosynthetic and respiration of living organism. ठीक है, जिसमें से आपका कौन सा गैस महत्वपूर्ण ज्यादा है, ऑक्सीजन हो गया, carbon dioxide. Carbon dioxide simply भाई फोटोसिंथेसिस में वर्क करता है, ऑक्सीजन हम जो इंटेक करते तभी हमारी लाइफ पॉसिबल हो पाती है। एटमॉस्फेयर डिवाइड करते हैं डिफरेंट जोन में, जैसे कि आपका ट्रोपोस्फेयर हो गया, स्ट्रेटोस्फेयर हो गया, मेसोस्फेयर हो गया, थर्मोस्फेयर हो गया, मैग्नेटोस्फेयर हो गया, है ना। सौर मंडल, सौर मंडल, समताप मंडल, ये मंडल, बहुत सारे ऐसे ऐसे मंडल होते हैं। तो इन सभी को अलग अलग क्या कहते हैं ऊंचाई पे एक अलग अलग लेवल्स पे इनको डिफाइन करा जाता है डिफरेंट डिफरेंट जोन्स में। हम्म। जो बेसिकली आपने क्या है ज्योग्राफी के टेंथ के ज्योग्राफी बुक में आपने पढ़ा भी होगा। तो डिपेंड करता है टेम्परेचर ग्रेडियंट्स पे, ठीक है, अलग अलग वहाँ पे टेम्परेचर में चेंजेस आता हुआ आपको दिखेगा। ये आपका बायोस्फीयर हो गया, ये आपका एटमॉस्फेयर, ये लिथोस्फीयर और ये हाइड्रोस्फीयर, ये तीनों मिलके बायोस्फीयर का फॉर्मेशन करते हैं। बायोस्फीयर बिना इन तीनों कंपोनेंट्स के आ, नहीं रह पाएगा, रिलाई नहीं करेगा, है ना। एक और आपका टर्म रह गया Ecosystem. Ecosystem को आज के टॉपिक में हम डिफाइन करते हैं। तो Ecosystem क्या है? आपका इकोलॉजिकल यूनिट जो है, जो कि कंपोज करता है लिविंग और नॉन लिविंग थिंग को, वो आपका Ecosystem कहलाता है। लिविंग और बायो लिविंग आपका क्या होता है? BIOTIC component हो गया जो कि इंटरेक्ट करेगा नॉन लिविंग यानी abiotic component के साथ एनवायरनमेंट में जो मेंटेन करता है, एक तरीके से इक्विलिब्रियम बनाता है। इक्विलिब्रियम यानी एक तरीके से BIOTIC और नॉन BIOTIC के बीच में एक एक बैलेंस बनाने का क्रिएट बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश करता है एनवायरनमेंट में, वही आपका Ecosystem के द्वारा होता है। आर्थर टैंसले जो है उन्होंने प्रपोज करा एक टर्म जो कि Ecosystem कहते हैं, जिन्हें डिफाइन करा इंटरेक्शन ऑफ लिविंग और लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में, कंपोनेंट के बीच में, वो आपका एनवायरनमेंट होता है। और कंपोनेंट ऑफ Ecosystem क्या क्या हो गए आपके, abiotic component क्या क्या हो गए आपके, जैसे कि फिजियोकेमिकल फैक्टर्स भी हो गए नॉन लिविंग में, abiotic वही हो गया ना नॉन लिविंग, तो फिजियोकेमिकल फैक्टर हो गया जो कि सपोर्ट करते हैं BIOTIC कंपोनेंट्स को, ठीक है। अगर मान लीजिए कि नॉन लिविंग फैक्टर्स नहीं मौजूद हो, फिजियोकेमिकल फैक्टर्स मौजूद नहीं हो, तो वो BIOTIC फैक्टर्स को, लिविंग बीइंग को किस तरीके से सपोर्ट कर पाएंगे, ठीक है। जो सारे जो नीड होता है वो सारे नीड किन किन के थ्रू फुलफिल होता है, सिंपली नॉन लिविंग या फिर abiotic कंपोनेंट्स के थ्रू होता है, है ना। वो रिस्ट्रिक्ट कर दे restrict the growth, number and diversity of the population of species, hence the limiting factors, ठीक है। तो ये क्या है, जस्ट रिस्ट्रिक्ट करते हैं, ग्रोथ हो गया, नंबर हो गया, डाइवर्सिटी हो गया पॉपुलेशन की, है ना, जिसे हम क्या कहते हैं लिमिटिंग फैक्टर्स भी कहते हैं। ये जो कंपोनेंट्स है आपको वेराइंग वन Ecosystem से अनदर Ecosystem में आपको अलग अलग मिलेंगे, क्लासीफाई किया गया है इनको कई डिफरेंट कैटेगरीज में। यहाँ पे थ्री कैटेगरीज के बारे में हम बात करें। एक क्लाइमेटिक फैक्टर है। क्लाइमेटिक फैक्टर क्या है, जो फिजिकल फैक्टर हो गया जैसे कि लाइट, टेम्परेचर और वाइंड, ह्यूमिडिटी हो गया, ये आपके क्या है जो कि एक तरीके से आपके एक तरीके से ये प्रभाव डालती है, ठीक है, इन्फ्लुएंस करती है किसी भी ऑर्गेनिज्म को, बायो क्या कहते हैं abiotic component को, एक तरीके से abiotic component के प्रेजेंस को। एंड उसके बाद एडेफिक फैक्टर्स कौन कौन से हो गए आपके, जैसे कि आपका सॉइल हो गया, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर ऑफ प्रॉपर्टीज हो गया, है ना, स्ट्रक्चर एंड प्रॉपर्टीज हो गया, पैरामीटर्स जैसे कि सॉइल टाइप में आपका सॉइल प्रोफाइल हो गया, ऑर्गेनिक मैटर हो गया, मिनरल हो गया, सॉइल हो गया, सॉइल के अंदर पाए जाने वाले ऑर्गेनिज्म हो गए, इन सभी को एक तरीके से रखा जाता है। देन फिजिकल फैक्टर की बात करें, वाटर एंड एयर हो गया आपका। मटेरियल की बात करें तो क्या है, इनऑर्गेनिक मेटल जैसे कि कार्बन, सल्फर, नाइट्रोजन, फास्फोरस हो गया ये। और क्या है एलिमेंट जैसे कि आपका सर्कुलेट करते हैं डिफरेंट कंपोनेंट ऑफ Ecosystem, जैसे कि बायो जियो केमिकल साइकिल में, है ना। तो ऑर्गेनिक कंपोनेंट्स जो हो गए Ecosystem में, प्रोटीन हो गया आपका, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, अमीनो एसिड हो गया, ये सारे आपके क्या हैं, सिंथेसाइज बाय बायोटा, बायोटा के द्वारा सिंथेसाइज किए जाते हैं। यानी बायोटा कौन से हो गए, फ्लोरा एंड फौना, है ना, फ्लोरा फौना स्पीसीज जो होते हैं, लिविंग बींग्स होते हैं, उनके द्वारा किया जाता है किसी भी Ecosystem में। अब हम बात कर ले BIOTIC Ecosystem की, तो BIOTIC Ecosystem क्या होता है, तो लिविंग कंपोनेंट्स किसी भी Ecosystem में, जैसे कि आपके प्लांट हो गया, एनिमल हो गया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गया, है ना, ये सारे ऑटोट्रॉप होते हैं, हेटेरोट्रॉप भी होते हैं और कुछ सेप्रोट्रॉप्स भी होते हैं। जानते हो आप इन सब चीज़ों के बारे में। देन बात करें ये क्या है, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट क्या है, एक दूसरे को इन्फ्लुएंस भी करते हैं, प्रेजेंट, प्रेजेंट होते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं किसी भी Ecosystem में। प्रोड्यूसर्स की बात करें, यानी जो ऑटोट्रॉप्स होते हैं जो कि फोटोसिंथेसिस को परफॉर्म करते हैं, है ना, वो क्या करते हैं, सिंपली वो कन्वर्ट करते हैं एनर्जी प्रोसीजर को, यानी सन को, सनलाइट से वो फूड में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, काफ़ी न्यूट्रिएंट्स को टेक करके, है ना। देन उसके बाद क्या है, अ, ये इंक्लूड हो गया आपका फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म हो गया, है ना, जिनको क्या कहा जाता है, प्रोड्यूसर कहा जाता है। एंड उसके बाद ट्रांसड्यूसर और कन्वर्टर्स भी कहा जाता है इन्हें, है ना। एंड उसके बाद terrestrial ecosystem, in terrestrial ecosystem में क्या है, जो ग्रीन प्लांट्स है या एक्वेटिक Ecosystem है या फ्लोटिंग प्लांट्स है, जिसको हम फाइटोप्लैंक्टन कहते हैं ना, जो तैरते हुए हैं, एंड रूटेड प्लांट्स हो गए, है ना, इनको हम क्या कहते हैं, कॉल्ड मैक्रोफाइट्स कहते हैं। क्या कहते हैं, मैक्रोफाइट, जिन्हें हम आंखों से देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, तो वो आपके क्या हो गए, रूटेड प्लांट्स हो गए, वो आपके मैक्रोफाइट्स हो गए, है ना, वो आपके मेन प्रोड्यूसर हो गए। एंड फ्रेश वाटर में और मरीन वाटर Ecosystem में जो कंसिस्ट करते हैं, एक एल्गी हो गया आपका डोमिनेंट प्रोड्यूसर आपका कहलाता है, है ना। आपको मालूम होगा नहीं, आपके जितने भी पेड़ पौधे जो भी प्लांट है ना, उनसे सबसे ज़्यादा आपके जो छोटे मोटे पेड़ पौधे एल्गी हो गए, ब्रायोफाइटा हो गए, ये सबसे ज़्यादा आपके क्या होते हैं, आ, क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, इसलिए इन्हें डोमिनेंट प्रोड्यूसर भी कहा गया है, ठीक है। देन फोटोसिंथेटिक प्लांट की बात करें, ये क्या है, क्लोरोफिल बेयर करते हैं और क्या है, high energy complex organic compound, यानी वो फूड का फॉर्मेशन करते हैं, जैसे कि इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल ले लेते हैं, वो यूटिलाइज करते हैं सनलाइट को, और ये जो प्रोसेस होता है ये क्या कहलाता है, फोटोसिंथेसिस कहलाता है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। देन उसके बाद हम कंज्यूमर्स के बाद आ जाते हैं। कंज्यूमर्स क्या है, तो ये हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, यानी जस्ट ये क्या करते हैं, फूड को ईट करते हैं जो कि ऑटोट्रॉफ द्वारा प्रोड्यूस किए जाते हैं। हर्बीवोरस हो गए आपके, जो कि डायरेक्टली आपके प्रोड्यूसर से फूड को टेक करते हैं, यानी जो भी आपके क्या है प्लांट्स हो गए ना, वो क्या करते हैं, वो referred as a primary consumer, क्या है वो प्राइमरी कंज्यूमर भी कहलाते हैं, यानी जो डायरेक्ट प्लांट को टेक कर लेते हैं वो क्या कहलाते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर। जो आपके कार्निवोरस होते हैं जो कि एनिमल पे फीड करते हैं वो आपके क्या कहलाते हैं, सेकेंडरी कंज्यूमर कहलाते हैं। टर्सरी और क्वार्टरी आपके वो हो गए जो कि आपके, अ, क्या कहते हैं, ग्रेट कंज्यूमर, सॉरी कार्निवोरस कह सकते हैं, या फिर, अ, यहाँ पे लिखा है include organism that feed on secondary carnivorous, यानी जो सेकेंडरी कार्निवोरस पे फीड करते हैं वो आपके क्या कहलाते हैं, टर्सरी या फिर क्वार्टरी कंज्यूमर्स कहलाते हैं। ऑमनीवोरस क्या होते हैं, मेनली आपके ह्यूमन हो गए जो कि आपके प्लांट और एनिमल दोनों पे फीड करते हैं। डिकम्पोजर्स, तो डिकम्पोजर माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गया, बैक्टीरिया, फंगई, है ना, जो कि क्या है, रेफर किया जाता है उनको सेप्रोट्रॉफ्स या फिर रिड्यूसर्स, है ना। जस्ट वो क्या करते हैं, डेड एंड डिकेइंग एलिमेंट्स को, मतलब क्या कहते हैं, उन्हें गलाते हैं अपने एंजाइम्स के थ्रू एंड उसको क्या है, न्यूट्रिटिव एलिमेंट्स में कन्वर्ट कर देते हैं। स्कैवेंजर्स हो गए, स्कैवेंजर्स हो गए, है ना, जो कि, अ, जस्ट क्या कहते हैं, एनिमल हो गया, उन पे एनिमल मीट पे डिपेंड करते हैं। डेट्रीवोरस आपके क्या हो गए, जो डेड एंड डिकेइंग, अ, क्या कहते हैं, डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंस पे डिपेंड करते हैं, जैसे कि आपका सिंपली फंगई बैक्टीरिया हो गए। और आपके डिकम्पोजर हो गए जो कि फीड करते हैं डेड डिकेइंग मैटर पे, है ना, प्रोड्यूस किया जाता है, और उनके द्वारा क्या प्रोड्यूस करते हैं, ऑर्गेनिक कंस्टेंट प्रोड्यूस करते हैं। वो क्या करते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मैटर का into inorganic, inorganic matter occur via digestive enzyme secreted by micro organism, ठीक है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, एंजाइम सेक्रेट करते हैं, ये चीज मैंने बताया भी आपको, है ना, उसी के थ्रू वो क्या करते हैं, डेड एंड डिकेइंग, अ, जो सब्सटेंसेस को ब्रेक डाउन करने का काम करते हैं, तोड़ने का काम करते हैं। प्रोसेस जो है कन्वर्जन का, अ, recycling of the essential nutrients take place, ये क्या है, जो प्रोसेस जो होता है ना रिसाइकलिंग ऑफ, अ, एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स का, ये क्या है, the remaining substance are added as minerals, जो बचे कुछ सब्सटेंस होते हैं एज ए मिनरल्स एडेड हो जाते हैं सबस्ट्रेटम में, यानी सरफेस पे, एंड उसके बाद ये प्रोसेस जो है ये क्या कहलाता है आपका, मिनरलाइजेशन कहलाता है। तो मिनरलाइजेशन अगर आपका आ गया तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है आपको। क्या है, ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनके द्वारा जो प्रोसेस किया जाता है, कन्वर्जन किया जाता है न्यूट्रिएंट्स का, एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स का, है ना, जो रिमेनिंग सब्सटेंस होता है वो ऐड हो जाता है मिनरल की तरह सॉइल में या फिर सबस्ट्रेटम में, है ना। अ, तो इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, मिनरलाइजेशन, ठीक है। तभी तो आपके जंगलों में मिनरल्स की कमी नहीं होती, है ना, बक-, मगर खेतों में हमें क्या है, फर्टिलाइजर्स डालना पड़ता है। क्यों? क्योंकि खेतों में मिनरलाइजेशन प्रोसेस नहीं हो पाता, ऑर्गेनिक खेती ना करने की जगह हम केमिकल रूप से खेती करते हैं, इसलिए ऐसा होता है। खैर रहने दिए उन्हें। देन उसके बाद क्या है, किसी भी Ecosystem में आपका वेरियस कंपोनेंट क्या है, कंपोनेंट इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, जैसे कि BIOTIC component डिपेंड करते हैं abiotic components के साथ सर्वाइवल के लिए, हाँ। जैसे कि अबायोटिक भी आपके क्या है, सॉइल हो गए, get enriched by the organic matter added for after decaying and matter carried by the microbe and हाँ। तो इसे, इसी तरह आपका जो abiotic component है वो भी आपका क्या है, BIOTIC component पे डिपेंड करते हैं। जैसे कि ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो क्या करते हैं, डेड डिके करके माइक्रोब्स जो है, जो सेप्रोफाइट, ये सारे मिनरल को ऐड करने का काम करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे क्या है, add the functional ecosystem, primary producer plant हो गया जो कि हार्वेस्ट करता है एनर्जी कहाँ से, सन से, है ना। और इसे प्रोसेस को क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस कहते हैं, वही एक ही चीज लिखा है। Consumer which include both herbivorous and carnivorous, है ना। Later on energy get transfer the fungi to bacteria where dead and decaying decomposition, ठीक है। जो आपका फंगई से बैक्टीरिया में जो ट्रांसफर होता है वो किसके कारण हो पाता है, तो जो डेड डिकेइंग डिकम्पोजिशन प्रोसेस होता है उन्हीं के थ्रू हो पाता है। यहाँ पे कई सारे क्या है एनर्जी फ्लो के बारे में दिखाया गया है। Organic process of can be decomposition can be occur can be use producer. देखिए क्या है कंपोनेंट्स ऑफ Ecosystem, देखिए abiotic component, non biotic, sorry non living, जिसमें आ गया आपका क्लाइमेटिक फैक्टर में हो गया टेम्परेचर, लाइट, वाइंड, एंड उसके बाद एडिफेटिक में आपका हो गया एडफ, सॉरी एडाफिक में आपका हो गया सॉइल, मेटल में हो गया आपका carbon, nitrogen, sulphur, phosphorus, and आपका फिजिकल फैक्टर में हो गया एयर, वाटर हो गया, एनिमल में आपका ऑटोट्रॉफ, हेटरोट्रॉफ, प्लांट में प्लांट आपके कैसे होते हैं, ऑटोट्रॉफ होते हैं, एनिमल आपके हेटरोट्रॉफ होते हैं, माइक्रोब्स में सेप्रोप्स। तो कुछ इस तरीके से BIOTIC और abiotic component को हम डिस्क्राइब करते हैं। टाइप ऑफ Ecosystem की बात करें तो नेचुरल यानी जो डेवलप हो नेचुरली, जो कि इसमें ह्यूमन बीइंग का इंटरफेयर ना हो, जैसे कि आपका फॉरेस्ट हो गया, लेक हो गया, डेजर्ट हो गया, इसमें किसी प्रकार का ह्यूमन का इंटरफेयर नहीं होता है। आर्टिफिशियल और मैनमेड की बात करें तो वैसा Ecosystem जो कि डेवलप किया जाता है ह्यूमन के द्वारा, उसमें मॉडिफिकेशन किया जाता है Natural Ecosystem है। जैसे कि आपका फॉरेस्ट है, उसको ट्रांसफॉर्म करके, यानी फॉरेस्ट को काट के हमने उसमें क्या है क्रॉप फील्ड बना दिया, खेती वाला जमीन बना दिया, तो वो क्या है आपका आर्टिफिशियल या फिर मैनमेड है, या फिर स्मार्ट सिटीज बना दिया, या फिर गार्डन या डैम्स बना दिए, ठीक है। गार्डन बोल, ऐसा मत बोल देना कि भैया ये क्या कहते हैं नेचुरल है, नेचुरल नहीं है ये, जस्ट ये भी आर्टिफिशियल है क्योंकि ये मैनमेड द्वारा है। यहाँ पे देख सकते हैं सन के थ्रू क्या है, प्रोड्यूसर अपना भोजन बनाते हैं एंड हीट रिलीज करते हैं, ठीक है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस करते हैं और हीट रिलीज करते हैं। देन प्रोड्यूसर के द्वारा, मतलब कंज्यूमर के द्वारा, या प्राइमरी हो गया, सेकेंडरी, टर्सरी, जो भी आपके, वो इंटेक करते हैं प्रोड्यूसर को, देन वो अपनी एनर्जी बनाते हैं और हीट रिलीज करते हैं, ठीक है। इसी तरीके से डीकम्पोजर भी है। डीकम्पोजर क्या करते हैं, ये कंज्यूमर जब ये क्या होता है मर जाते हैं, देन उस पर वो क्या है रिलाई करते हैं एक तरीके से, तो वो क्या करते हैं उनको, उनको खाते हैं, डिकम्पोज करते हैं, है ना, एंजाइम्स डालते हैं और जब न्यूट्रिशन कैरी करते हैं तो देन वो अपना जो एनर्जी बनाते हैं, देन उसके बाद वो हीट रिलीज करते हैं, ठीक है। तो और बाद में ये क्या है न्यूट्रिएंट को वापस से मिट्टी में, सॉइल में छोड़ देते हैं, जिसे हम कहते हैं मिनरलाइजेशन भी हम कहते हैं। Ecosystem जो है क्लासिफाइड किया जाता है दो टाइप में, जैसे कि आपका है माइक्रो Ecosystem जिसमें स्मॉल Ecosystem आ गया आपका, एग्जांपल में हो गया drop of water. Macro ecosystem में आपका बिग Ecosystem जैसे कि कैरेबियन सी या फिर माउंट रेंजेस ऑफ एडिज, एडिज, है ना। तो ये आपका इस तरीके से हम Ecosystem में देखो इस तरीके से ये चार्ट है, नेचुरल में आपका टेरेस्ट्रियल एक्वेटिक हो गया और इको और आपका मैन मेड हो गया आपका इस तरीके से विलेज और फील्ड हो गया। ये बात फर्दर इसको फिर नहीं बताया गया। देन आपका टेरेस्ट्रियल में ये सारे आ जाएंगे, फॉरेस्ट हो गया, ग्रासलैंड हो गया, टुंड्रा हो गया, माउंटेन हो गया, ये सारे चीजें आ जाएंगे। देन उसके बाद आपका एक्वेटिक में फ्रेश वाटर, मरीन, ओशन, है ना, ये सारी चीजें आपके आ जाएंगे।
देन इसके बाद आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ पे आंसर को डिस्क्राइब करना है। यहाँ पे लिखा है the process of breakdown of complex organic matter, क्या होता है ये, डिकम्पोजिशन कहलाता है। The organism which are dependent upon producer for their, uh, food, इसे कहेंगे consumer. Heat energy from the sun is trapped by, trapped by plants, या मैं बोलूं इसको, प्राइमरी कंज्यूमर क्या कहेंगे, प्राइम सॉरी, प्रोड्यूसर, है ना, प्रोड्यूसर कह देना आप, ठीक है। देन उसके बाद आपका आ जाता है पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन को भी मैं बता ही देता हूं आपको। देन उसके बाद हम लास्ट में कम्युनिटीज पढ़ेंगे, ठीक है। पॉपुलेशन लास्ट हमारा टॉपिक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये अब छोड़ देते हैं, छोड़िए पॉपुलेशन को हम क्या है नेक्स्ट टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। पॉपुलेशन हो गया, कम्युनिटीज हो गया, इसको हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे। तो आई होप सो आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा, बहुत अच्छा लगा होगा और अच्छे से मैंने आपको डिस्क्राइब करा होगा, तो आपको सभी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर हो चुकी होंगी। तो आप सभी को क्रिस्टल क्लियर सारी चीज़ें हो चुकी हैं, तो देन आप इस वीडियो को सब्सक्राइब, ये सॉरी, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी videos की जो नोटिफिकेशन है आप सभी को सबसे पहले मिल सके। और जो भी क्वेरी वगैरह हो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अ, मिलते हैं फिर इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।